Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. और आज आपके लिए मैं बहुत इंपॉर्टेंट क्लास स्टार्ट कर रहा हूं, वो है one shot physics class 11th। हम ये क्लास स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर नंबर 2 से। चैप्टर नंबर 1 हमारा फिजिकल वर्ल्ड है और physical world introduction of the physics है। ओनली उसमें बहुत छोटा सा पार्ट है, उसके हमारे प्लेलिस्ट में पहले से वीडियोस अवेलेबल हैं। अब हम वन शॉट वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करा रहे हैं। एक ही लेक्चर में हर चैप्टर आपको मिलेगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होगा। इसमें आपका टाइम भी बचेगा और आपको पूरा कंटेंट्स, 100% कंटेंट्स, ऐसा नहीं कि वन शॉट वीडियो है तो सुपरफिशियल पढ़ाएंगे, कंप्लीट 100% सिलेबस आपको मिलेगा। तो आप वन शॉट वीडियो से बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा और इसका पूरा नोट्स, इसका कंप्लीट नोट्स आपको हमारे Application पर मिलेगा। हमारा application Origin the learners hub, इस Application पर जाके आप फ्री नोट सेक्शन है, हमारा स्टडी मटेरियल का सेक्शन है, वहाँ पर बिना किसी चार्ज के, बिना सिंगल रुपीस पेड किए आपको कंप्लीट नोट्स, जो कुछ भी मैं यहाँ पर पढ़ाऊँगा उसका पूरा आपको पीडीएफ वहाँ पर मिलेगा। तो आप नोट्स से वहाँ पढ़ सकते हैं। इस तरह से वन शॉट वीडियो से ही आप अपनी तैयारी 100% कर सकते हैं। तो हर चैप्टर का आपको हम वन शॉट वीडियो प्रोवाइड कराएंगे जिसमें सिंगल लेक्चर पर आप अपने चैप्टर कंप्लीट कर पाएंगे। ओके, now start. देखिए हमारा जो चैप्टर हम आज जो स्टार्ट कर रहे हैं units एंड मेजरमेंट, ये चैप्टर नंबर 2 है। यहाँ से हम आपके क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं। और सबसे पहले हम बता दें कि हमारे इस लेक्चर पर आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने को मिलेगा। तो ये हमारा जो लेक्चर है कंप्लीटली, देखिए यहाँ पर इस चैप्टर में हम जो पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक्स हैं हमारे units. सबसे पहले हम units का पूरा डिटेल पढ़ेंगे, इसके बाद डायमेंशंस, पूरे डायमेंशंस डिटेल में पढ़ेंगे, फिर सिग्निफिकेंट फिगर पढ़ेंगे इस चैप्टर में हम, और फिर हर पढ़ेंगे एरर्स। ये हमारे इस लेक्चर का एक इंपॉर्टेंट बात ये होगा कि हर टॉपिक के बाद, हर टॉपिक कंप्लीट करने के बाद उससे रिलेवेंट हम न्यूमेरिकल्स आपको साथ में कराएंगे। न्यूमेरिकल्स का हम आपको एक अलग से वन शॉट वीडियो प्रोवाइड कराएंगे, लेकिन हम इसके साथ भी आपको कॉन्सेप्ट को लेकर एक एक दो दो न्यूमेरिकल साथ में कराते हुए चलेंगे, ताकि आपका कॉन्सेप्ट बराबर अच्छे से क्लियर होता जाए। क्योंकि जनरली होता क्या है कि physics में हम कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं, लेकिन उसको जब हम न्यूमेरिकल्स में अप्लाई नहीं करते तो हमको ये समझ में नहीं आता कि ये हमको अप्लाई कैसे करना है। तो ये सब आपको बताते हुए चलेंगे। तो स्टार्टिंग से आप बहुत ध्यान देकर इसकी पढ़ाई करिए और पूरा टॉपिक हम आपको 100% कवर करा रहे हैं यहाँ पर। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक से, units.
देखिए, सबसे पहले तो हम ये देखें कि फिजिकल क्वांटिटीज क्या होते हैं। What is physical quantities? Physical quantities हम किसे कहेंगे, ये हम सबसे पहले देखें। फिजिकल क्वांटिटीज का मतलब क्या होता है? देखो, किसी भी सब्जेक्ट की स्टडी के लिए, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, not only physics but other subjects also, उसके लिए हमको एक स्पेशल टर्मिनोलॉजी का जरूरत पड़ता है कि आप ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं, इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, mathematics, सबका अपना एक टर्मिनोलॉजी है, सबके अपने एक टर्मिनल मतलब टेक्निकल वर्ड्स होते हैं। तो physics को समझने के लिए physics में जो वेरिएबल्स यूज करते हैं वो फिजिकल क्वांटिटीज कहलाते हैं, like mass, acceleration, velocity, displacement, momentum, electricity, magnetism, ये सब क्या होते हैं, फिजिकल क्वांटिटीज कहलाते हैं। तो एक बेसिकली हम फिजिकल क्वांटिटीज को टू द पॉइंट क्या कर सकते हैं, the quantities which can be measured. ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि हम जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं units एंड मेजरमेंट, तो मैं बिल्कुल बेसिक से आपसे डिस्कस करना स्टार्ट करूं। एक चीज ध्यान में रखना, हमारे हर लेक्चर की एक खासियत होगी कि हम जीरो लेवल के बेस से आपको पढ़ाना स्टार्ट करेंगे और हमारा डबल पर्पस होगा क्लास का। पहला पर्पस उस चैप्टर का बेसिक कॉन्सेप्ट आपका 100% क्लियर हो जाए, and second purpose is preparation of competitive exams. Competitive exam के लिए physics में सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। जब तक आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए प्रिपेयर नहीं हो सकते। तो हम बहुत डेप्थ से लेक्चर स्टार्ट करेंगे, तो ध्यान देना, बिल्कुल जीरो लेवल से हम स्टार्ट करें। इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि फिजिकल क्वांटिटीज क्या हैं और फिजिकल क्वांटिटीज के लिए मेजरमेंट का क्यों जरूरत पड़ता है। तो हम यहाँ पर बता रहे हैं आपको the, the quantities which can measured directly और इनडायरेक्टली, ऐसे क्वांटिटीज जिसको हम मेजरमेंट कर सकें। देखो physics क्या कहता है कि हम किसी ऐसे क्वांटिटी का स्टडी नहीं करेंगे जिसका मेजरमेंट पॉसिबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूं कि मुझे है, तो आप पूछोगे सर कितना, how much, तो मैं उसकी क्वांटिटी नहीं बता सकता, that means उसको मैं मेजर नहीं कर सकता। तो ये physics का स्टडी का मैटर नहीं हो सकता। मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत दुखी हूँ, मुझे नींद आ रही है, ये सब physics के पढ़ने के मैटर्स नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि इनका मेजरमेंट पॉसिबल नहीं है। तो physics कहता है कि फिजिकल क्वांटिटीज वही हैं जिनका मेजरमेंट पॉसिबल है, जिसका हम क्वांटिटी बता सकें, how much का आंसर मिल सके भाई कितना। मैं बोलूंगा इस बॉडी का मास, तो बोलूँ कितना, वन के जी शुगर, तो वो physics का मैटर हो सकता है क्योंकि वहां पर मैं उसको मेजरमेंट कर सकता हूं। ठीक है, तो फिजिकल क्वांटिटीज का सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होता है कि जो मेजर्ड किया जा सके, जिसको, जिसका मेजरमेंट किया जा सके। Now next, units of measurement, system of units. देखो इलेवेंथ क्लास का एक पढ़ाने से पहले आप एक छोटी सी बात आपसे मैं करूं, वो ये है कि physics का आप टेंथ क्लास तक भी जनरल साइंस में physics पढ़े हुए होते हैं, लेकिन इलेवेंथ क्लास में आप physics एक स्पेशल सब्जेक्ट की तरह पढ़ते हैं और इलेवेंथ क्लास से ही एक्चुअल में physics का शुरुआत होता है।
तो physics का जो पहला चैप्टर है फिजिकल वर्ल्ड, वो physics का इंट्रोडक्शन है। सेकंड चैप्टर में जो आप units एंड मेजरमेंट पढ़ते हो वो चैप्टर पूरा आपको 11th क्लास में भी काम आएगा, ट्वेल्थ क्लास में भी काम आएगा। ट्वेल्थ में भी क्यों काम आएगा कि भाई आप फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ोगे तो उसका मेजरमेंट्स, उसका units तो पढ़ोगे, तो ट्वेल्थ में भी काम आएगा। And after that competitive exam में भी ये काम आने वाला है। तो यूनिट एंड मेजरमेंट पहला दूसरा चैप्टर है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर को जो स्टूडेंट स्ट्रांग कर लेता है उसका physics का बेस अच्छे से स्ट्रांग हो जाता है, मतलब उसका फाउंडेशन अच्छे से तैयार हो जाता है। तो एक एक पॉइंट बहुत ध्यान दे के आप समझना। Units of measurement, system of units. तो हमारा जो यूनिट था जो मेजरमेंट के लिए यूज किया गया वो 4 यूनिट अभी तक डेवलप हुआ। आज तक हम 4 यूनिट डेवलप किए। फर्स्ट is CGS system, इसका फुल फॉर्म है centimetre gram second system, centimetre gram second. Then FPS system, foot pound second, and third is MK system, metre kilogram second, and last is SI unit. ये एसआई यूनिट क्या होता है, ये सब यूनिट के बारे में मैं आपको थोड़ा-थोड़ा डिस्कस करूंगा। ओके, चलिए, तो ये क्या है, हमारे पास units हैं, सिस्टम है मेजरमेंट के। तो ये सिस्टम क्यों डेवलप किया गया? देखो, सबसे पहले जो हमारा सिस्टम डेवलप किया गया वो सिस्टम ये है कि सीजीएस सिस्टम जो डेवलप किया गया, तो पहला जो सी है सीजीएस, यहाँ पर ये जीजीएस जैसे आपको दिख रहा है, ये सीजीएस है ना, ध्यान रखना, ये प्रिंटिंग में थोड़ा सा मिस्टेक है, सीजीएस है ये। तो सीजीएस सिस्टम मतलब सेंटीमीटर ग्राम सेकंड। तो सेंटीमीटर किससे, किसको मेजरमेंट किया गया, लेंथ, पहले लेंथ मेजरमेंट किया गया, फिर मास मेजरमेंट किया गया, और उसके बाद मेजरमेंट किया गया किसको, टाइम। ये हमारे बेसिक नीड्स थे, ये हमारे बेसिक नीड्स थे कि हम लोगों ने क्या किया, सबसे पहले ये सिस्टम डेवलप किया, क्योंकि हमारे पास लेंथ मेजरमेंट करने का हमको ज़रूरत था, हमको मास मेजरमेंट करने की ज़रूरत था, हमको टाइम मेजरमेंट ज़रूरत था, क्योंकि हमारे लाइफ के बेसिक नीड्स थे जो हम, जिससे हमारी ज़िंदगी चलती है। हमको लेंथ मेजरमेंट करना होता है अपने क्लाथ के लिए, अपने लेंस के लिए, मास मेजरमेंट करना पड़ता है अपने फुट के लिए, और टाइम के अकॉर्डिंग हम अपने सभी काम करते हैं। तो ये मेजरमेंट करने का सबसे जरूर, पहले जरूरत पड़ा। तो पहले सीजीएस सिस्टम डेवलप हुआ, फिर एफपीएस डेवलप, एफपीएस सिस्टम डेवलप हुआ। ये ब्रिटिश सिस्टम था, क्योंकि ब्रिटिश क्या है, अंग्रेजों का बहुत से कंट्री में उनका शासन था। उन लोगों ने अपने मेजरमेंट के लिए एक नया सिस्टम जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के समय उन लोगों ने डेवलप किया, फुट पाउंड सेकंड। इसके बाद एम के सिस्टम आया। तो एक्चुअल में एम के सिस्टम क्या है, सीजीएस सिस्टम का ये स्टैंडर्ड फॉर्म है। सेंटीमीटर को मीटर कर दिया गया, ग्राम को किलोग्राम कर दिया गया, और सेकंड तो सभी में सेकंड रहा। इसके बाद हम करें एसआई यूनिट। एसआई यूनिट की बात करें, थोड़ा सा हिस्ट्री में बता दूं आपको फटाफट। तो एक्चुअल में ये जब थ्री सिस्टम डेवलप हो गए थे तब भी हमको कुछ प्रॉब्लम आ रहा था। प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि एक कंट्री सीजीएस में मेजरमेंट कर रहा है, एक कंट्री एफपीएस में कर रहा है, तो इसमें मटेरियल एक्सचेंज करने में प्रॉब्लम होता था, या फिर बुक्स वगैरह रीडिंग में कि सपोज हमने इंग्लैंड का कोई physics का बुक खरीदा, उसमें पूरा न्यूमेरिकल सारा चीज़ एफपीएस में दिया हुआ है और मैं सीजीएस जानता हूँ, तो उसको कन्वर्ट करने में प्रॉब्लम होता था। इसलिए 1906 में, इसके बारे में थोड़ा सा आप जान लो, 1906 में फ्रांस के, फ्रांस में एक जगह है, फ्रांस में एक जगह है जिसका नाम है सेवरस, ठीक है। सेवरस नामक जगह में, सेवरस नामक जगह में एक मीटिंग हुआ, ठीक है। फ्रांस में, फ्रांस का कैपिटल पेरिस है, पेरिस के पास में एक जगह है सेवरस, और यहाँ पर इंटरनेशनल एक मीटिंग हुआ, क्योंकि प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि हमको इंटरनेशनल लेवल में मटेरियल एक्सचेंज में स्टडी में प्रॉब्लम आ रहा था, तो यहाँ पर मीटिंग हुआ, वो मीटिंग हुआ वहाँ पर एक इंटरनेशनल, आज भी एक संस्था है, इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ मास, या अपन कह सकते हैं सीधा वेट एंड मेजर, ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है कहना चाहिए, ठीक है, international bureau of weight and measures. यहां पर नाइनटीन जीरो साइज, 1906 में एक मीटिंग हुआ। इस मीटिंग में पूरे ऑल वर्ल्ड के साइंटिस्ट इस मीटिंग में आए और उन लोगों ने डिसाइड किया कि भाई एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया जाए जिसको ऑल वर्ल्ड को फॉलो करना जरूरी हो और पूरा वर्क उसी से हो, और इस सिस्टम को डेवलप किया गया, इसको बोला गया S I unit, that means international standard unit या unit of standard international unit. तो पूरी दुनिया के लोगों ने यह डिसाइड किया, सभी साइंटिस्ट ने डिसाइड किया कि यह यूनिट आज के बाद सब लोग इसको फॉलो करेंगे, और ये फिर हुआ एसआई यूनिट। और आज के डेट में हम physics में जो भी यूनिट यूज करते हैं सब एसआई यूनिट में, हालांकि हमारे पास कन्वर्सन का सिस्टम होता है, एफपीएस सिस्टम पर तो वर्क का बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन सीजीएस एमकेएस, सीजीएस एमकेएस को कंप्लीटली क्या किया गया, एसआई यूनिट में एडाप्ट कर लिया गया। तो ये कुछ हिस्ट्री मैंने आपको बताया इसका। इसके बाद हम सबसे पहले देखें कि इसका फंडामेंटल यूनिट क्या होता है। फंडामेंटल यूनिट क्या होता है इसका, फंडामेंटल यूनिट जो डिसाइड किया गया, एक मिनट, देखिए फंडामेंटल units, फंडामेंटल यूनिट किसको बोलते हैं? ऐसे units जो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट होते हैं। तो जब फ्रांस में सेवरस नामक जगह में जब मीटिंग हुआ तो उस मीटिंग में क्या किया गया, सेवन फंडामेंटल units को कंसीडर किया गया। और इनको फंडामेंटल units इसलिए बोलते हैं क्योंकि physics के ये जो फिजिकल क्वांटिटीज हैं ये किसी और पर डिपेंड नहीं होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं, मतलब ये किसी और पर अपनी वैल्यू को चेंज नहीं करते, इनको फंडामेंटल यूनिट बोला जाता है। और अपने पास ये सेवन फंडामेंटल units होते हैं। ये सेवन फंडामेंटल units को ध्यान में रखना। फर्स्ट इज लेंथ, पहला लेंथ है, पहला फंडामेंटल जो मैंने बताया, इसका यूनिट होता है मीटर और सिंबल होता है एम। एम सिंबल से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। सेकंड is mass, मास का यूनिट है किलोग्राम और उसको हम केजी से रिप्रेजेंट करते हैं। थर्ड is time, तीसरा टाइम होता है, इसको हम सेकंड और एस से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके बाद देखो टेम्परेचर, टेम्परेचर केल्विन से रिप्रेजेंट करते हैं, केल्विन उसका यूनिट है, के से रिप्रेजेंट करते हैं। Next is electric current, electric current जो होता है उसका यूनिट एम्पियर है, यहां पर जो लिखा है वो उसका यूनिट है, ये units हैं और ये इसका सिंबल है, यहां पर हमने यूज किया इसका सिंबल। इसके बाद देखो ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी को हम कैंडला बोलते हैं और सी डी इसका हम रिप्रेजेंट करते हैं। And last is quantity of matter, तो क्वांटिटी ऑफ मैटर जो होता है इसको हम मोल से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका यूनिट क्या होता है, मोल होता है। क्लियर, मोल से उसको रिप्रेजेंट करते हैं, मोल कहते हैं। ये हमारे फंडामेंटल units हैं। फंडामेंटल units मैं आपको फिर एक बार रिपीट कर दूं कि fundamental units they are completely independent, ये कंप्लीटली इंडिपेंडेंट होते हैं, किसी और पर डिपेंड नहीं होते हैं, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, फंडामेंटल यूनिट बोलते हैं। Now next is derived unit. Derived unit का मतलब होता है ऐसा यूनिट जो क्या होता है, किसी दूसरे यूनिट पर डिपेंड करता है। जो दूसरे यूनिट पर डिपेंड करता है उसको डिराइव्ड यूनिट कहते हैं। डिराइव्ड यूनिट का मतलब होता है जिनको डिराइव किया जाता है, किसी और फिजिकल क्वांटिटी के हेल्प से डिराइव किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल यहां पर देखो, सपोज मेरे को वेलोसिटी का यूनिट चाहिए, सपोज मेरे को चाहिए यूनिट ऑफ वेलोसिटी, तो वेलोसिटी का यूनिट बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको वेलोसिटी के फार्मूला पर जाना पड़ेगा। तो वेलोसिटी इक्वल टू होता है displacement, displacement upon time, displacement upon time is velocity, that equal displacement is length, displacement को हम लेंथ से मेजरमेंट करते हैं तो मीटर हो जाएगा, और टाइम का क्या होगा, सेकंड। इस तरह से इसको मीटर सेकंड इनवर्स लिख सकते हैं। ये वेलोसिटी का हो गया, तो वेलोसिटी क्या हो गया, डिराइव्ड यूनिट हो गया।
That means the unit they are completely depends upon fundamental units are called derived unit. ऐसा यूनिट जो फंडामेंटल यूनिट पर डिपेंड होते हैं। दोनों में डिफरेंस समझना। फंडामेंटल units मतलब जो किसी और पर डिपेंड नहीं करता, डिराइव्ड यूनिट का मतलब होता है जो फंडामेंटल यूनिट पर डिपेंड करता है। देखो ये फंडामेंटल यूनिट पर डिपेंड है। सपोज हमको कुछ और ले लेते हैं अपन जिसका वैल्यू हमको निकालना होगा। सपोज अपन ले लेते हैं एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन ले लेते हैं। अब एक्सेलरेशन का हमको चाहिए तो क्या होता है, velocity upon time, change in velocity, change in velocity upon time होता है। अब वेलोसिटी का तो हमने निकाल लिया, वेलोसिटी खुद क्या है, हाँ डिराइव्ड है, तो ये हो गया मीटर सेकंड इनवर्स और अपॉन टाइम ये सेकंड, ये हो जाएगा मीटर सेकंड इनवर्स स्क्वायर। तो इसका यूनिट हो जाता है मीटर सेकंड इनवर्स स्क्वायर। इस तरह से देखो वेलोसिटी भी क्या हो गया, डिराइव्ड यूनिट हो गया। That means यहाँ पर हमने आपको ये एक्सप्लेन किया कि फंडामेंटल यूनिट किसी पर डिपेंड नहीं करते और डिराइव्ड यूनिट जो होते हैं वो फंडामेंटल यूनिट पर डिपेंड करते हैं। तो सेवन units को लेके, सेवन units को छोड़ के बाकी जितने भी यूनिट होते हैं डिराइव्ड यूनिट होते हैं। बट इसमें एक स्पेशल केस ये है कि सप्लीमेंट्री units भी होते हैं। सप्लीमेंट्री units को हमको समझना है कि भाई सप्लीमेंट्री यूनिट क्या है, सप्लीमेंट्री units क्या होता है, ये हमको एक बार समझना है। सप्लीमेंट्री यूनिट का मतलब होता है कि जो ना तो कंप्लीटली फंडामेंटल यूनिट है ना तो कंप्लीटली डिराइव्ड यूनिट है। तो भाई यहाँ फिर अजीब तरह का कंडीशन है कि फिर ऐसा कैसा होता होगा जो दोनों पर डिपेंड ना करें। तो यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप ध्यान में, ध्यान से समझना। प्लेन एंगल जिसका यूनिट रेडियन होता है और आर ई डी से अपन इसको रिप्रेजेंट करते हैं, ये इसका सिंबल है। और दूसरा होता है सॉलिड एंगल, सॉलिड एंगल जिसका यूनिट स्टेरेडियन होता है, एस आर से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये दोनों होते क्या हैं? तो प्लेन एंगल का मतलब जैसे आपने पढ़ा है पहले भी कि एंगल इक्वल टू आर्क अपॉन रेडियस होता है। सपोज अपने पास कोई आर्क है तो आर्क अपॉन रेडियस, ये मैं आपको बता दूं पहले फिगर से। ये सपोज ए बी एक आर्क है, ये आर्क है और ये कोई आर्क का ये रेडियस है आर, ये आर्क है एस और ये एंगल है। तो आपको पता है angle equal to arc upon radius होता है। यहाँ पर इसको हम फार्मूला फॉर्म में लिखें तो एंगल यहाँ पर थीटा है और theta equal to arc upon radius S upon R. तो theta equal to arc upon radius जो अपन लिखते हैं इसका यूनिट हम क्या लिखते हैं, रेडियन।
इसका रेडियन लिखते हैं। तो इनको सप्लीमेंट्री यूनिट क्यों माना गया, यहां पर मैं आपको सॉलिड एंगल भी समझा दूंगा। ये सॉलिड एंगल आपको ट्वेल्थ क्लास में बहुत ज्यादा यूज होगा, ट्वेल्थ क्लास में सॉलिड एंगल का बहुत ज्यादा यूज होगा, इसलिए आपको उसको अभी से यहां से समझना है कि सॉलिड एंगल होता क्या है। तो यहां पर देखो एंगल इक्वल टू आर्क अपॉन रेडियस और उसका यूनिट हो गया रेडियन। बट यहां पर आप ध्यान से सुनो कि ये जो डिराइव्ड यूनिट इसको होना था ये एस है, एस क्या है, arc, arc is length, arc length होता है, मतलब यदि इसको देखा जाए तो ये मीटर हो जाएगा और upon radius, radius is also length, वो भी लेंथ है, इस, इसको भी मीटर होना चाहिए। और दोनों को कैंसिल आउट होने के बाद इसको यूनिटलेस फिजिकल क्वांटिटी होना चाहिए, इसका कोई यूनिट नहीं होना चाहिए, क्योंकि metre upon metre cancel out होगा और इसका कोई यूनिट नहीं होगा, लेकिन इसका यूनिट होता है। तो पूरे फिजिकल क्वांटिटीज में रेडियन और स्टेरेडियन ये दो ही ऐसे फिजिकल क्वांटिटी हैं जिनका फार्मूला पर जाओ तो यूनिटलेस होना चाहिए, बट इनका यूनिट होते हैं। जैसे यूनिटलेस फिजिकल क्वांटिटीज भी बहुत हैं, फॉर एग्जांपल आगे हम पढ़ेंगे, for example stress, stress, strain, तो स्ट्रेन क्या होता है, यूनिटलेस फिजिकल क्वांटिटीज होता है। रिलेटिव डेंसिटी, इसका भी कोई यूनिट नहीं होता। तो ऐसे फिजिकल क्वांटिटीज जिनके यूनिट नहीं होते वो सिमिलर टाइप के फिजिकल क्वांटिटीज के रेशियो होते हैं। बट एंगल एक ऐसा और स्टेरेडियन एक ऐसा यूनिट है, मैं आपको इसको सप्लीमेंट्री यूनिट में रखने का रीजन बता रहा हूं, ध्यान से समझना। तो ये दोनों फिजिकल क्वांटिटी ऐसे हैं जो सेम टाइप के फिजिकल क्वांटिटीज के रेशियो हैं, एक्चुअल में इनका कोई यूनिट नहीं होना चाहिए, लेकिन फिर भी इसका यूनिट माना गया है क्या, रेडियन। इसको मेजरमेंट करने के लिए रेडियन इसका यूनिट माना गया है, इसलिए क्या करते हैं इसको हम सप्लीमेंट्री यूनिट में अलग से रखते हैं। तो इसको सप्लीमेंट्री यूनिट रखने का रीजन ये है। इसके बाद यहां पर एस अपान आर, हाँ यहां पर एक मैं <clears throat> रिलेशन लिख रहा हूं, ये रिलेशन आपको काम आएगा कहीं भी, ध्यान रखना। वैसे बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का हमारा एक इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि physics समझने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर हमको समझना होता है, जो कि physics के सिलेबस में नहीं होता लेकिन पढ़ना जरूरी होता है, वो है बेसिक मैथमेटिकल टूल्स। तो बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का हमने पार्ट पार्ट में बहुत सा वीडियो बनाया हुआ है, जो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट पर आपको मिलेगा, तो आप वहाँ से जाके पढ़ सकते हैं। वहाँ पर इंग्लिश मीडियम का ऑलरेडी बना हुआ है बेसिक मैथमेटिकल टूल्स, जिसको उसको वन शॉट पढ़ने का मतलब नहीं है, उसको आप पार्ट पार्ट में ही पढ़ो तो ज़्यादा अच्छा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपको फाइव mathematics स्ट्रांग करना जरूरी है। यदि आप physics अच्छा से करना चाहते हैं तो physics अच्छे से करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स स्ट्रांग होना चाहिए। तो आपको फाइव mathematics स्ट्रांग करने हैं। सबसे पहले algebra and trigonometry, vector algebra, calculus and geometry. तो ये mathematics का आपको हमारे प्लेलिस्ट पर, ध्यान से आप सुनो मेरी बात, हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाना और वहाँ पर आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स करके पूरा एक सीरीज मिलेगा। इसमें पूरे हमने बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को अच्छे से क्लियर किया हुआ है। तो ट्रिग्नोमेट्री वो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको काम आएगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा बता दूं, रेडियन पाई वगैरह में चेंज करना होता है तो पाई रेडियन, रेडियन को अपन में इस तरह से पावर सी करके रिप्रेजेंट करते हैं, तो pi radian equal to 180 degree होता है। और यदि हम पाई बाई टू रेडियन कहें तो कितना होता है, 90 डिग्री। इसको याद करके रखना, physics में बहुत ज़्यादा यूज होता है। अब हम देखते हैं सॉलिड एंगल। तो सॉलिड एंगल होता क्या है? सॉलिड एंगल समझने से पहले आपको मैं एक सिचुएशन इमेजिन करा रहा हूँ, ध्यान से इस सिचुएशन को आप समझना कि आप कभी बाजार में तरबूज खरीदने गए होंगे, तरबूज खरीदने के लिए वाटरमेलन, वाटरमेलन खरीदने के लिए आप बाजार में गए होंगे तो आपको याद होगा, या आप अपने पेरेंट्स के साथ गए होंगे तो आपको याद होगा कि जब हम वो परचेस करते हैं तो सीधा परचेस नहीं करते, भैया ये वाला दे दो। हम क्या करते हैं, उसको जब पूछते हैं ये कैसा है, तो छोटा सा वो कटिंग उसके सरफेस से निकाल के हमको बताता है। वो कुछ इस तरह का बताता है। देखो मैं यहाँ पर फिगर से आपको शो कर देता हूँ कि हमको कैसा कटिंग वो बताता है। ये छोटा सा टुकड़ा वो हमको निकाल के बताता है। ये वाला एक छोटा सरफेस है, ये सरफेस है ds, ये कंप्लीट सरफेस एस है। और ये जो आप देख रहे हो, ये जो पॉइंट, इस पॉइंट पर जो एंगल बनता है, यहाँ पर जो एंगल बनता है, इस एंगल को हम सॉलिड एंगल बोलते हैं और रिप्रेजेंट करते हैं किससे, डी ओमेगा से। एक्चुअल में सॉलिड एंगल एक थ्री डायमेंशन एंगल है। इस थ्री डायमेंशन एंगल को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। ये यहां पर देखो तो ये जो स्मॉल सरफेस के कारण इस कॉर्नर पर यहां पर जो एंगल बन रहा है वो सॉलिड एंगल है। मतलब आपने देखा होगा थ्री लाइन, तीन लाइन के बीच में जो एंगल बनेगा, जैसे पिरामिड में बनता है, तो वहां पर जो एंगल बनता है उसको हम क्या होता है, सॉलिड एंगल बोलते हैं। थ्री डायमेंशन एंगल है। देखो टू डायमेंशन एंगल क्या होता है, जो प्लेन एंगल होता है वो टू लाइंस के बीच में बनता है। ये मेरी उंगली का सिचुएशन आप देखो, ये मैं अपनी ये तीन उंगली को इस तरह से अरेंज कर रहा हूँ। देखो ये, ये वाली उंगली, ये वाली उंगली, ये वाली उंगली, तो इसके बीच में कॉर्नर पर जो एंगल बन रहा है वो सॉलिड एंगल कहलाएगा। That means three dimension angle है, थ्री सरफेस से बनता है। तो जैसे मैंने आपको तरबूज का एग्जाम्पल बताया, तो ये यहाँ पर जो सिचुएशन बनता है, ये छोटा टुकड़ा जो हमको निकाल के वो देता है, ये क्या कहलाता है, ये वाला जो सरफेस है, ये सरफेस, इस सरफेस के कारण यहाँ पर जो एंगल बना वो सॉलिड एंगल कहलाता है। तो सॉलिड एंगल का जो फार्मूला होता है आपको याद रखना है, आपको ट्वेल्थ क्लास में काम आएगा। डी ओमेगा इक्वल टू होता है D S cos theta upon R square. ये आपका डेरिवेशन नहीं करना है इसका कि आप ये कहाँ से आया नहीं समझना, आप ये नहीं समझना कि कहाँ से आया ये वैल्यू। ये वैल्यू आपको याद करके रखना है, लर्न करके रखना है कि सॉलिड एंगल निकालने का फार्मूला होता है D S cos theta upon R square. यहाँ पर डी एस क्या है, सरफेस एरिया है, और कास थीटा क्या है ये मैं आपको यहाँ पर बता दूं। तो कास थीटा का जो वैल्यू यहाँ पर है वो यहाँ पर जब हम परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे तो परपेंडिकुलर ड्रा करने से यहाँ पर जो एंगल बनेगा, इस एंगल को हम, ये वाला जो एंगल बनता है ये थीटा है यहाँ पर, क्लियर। तो ये फिगर आप ध्यान रखना। और D S cos theta upon R square इसका फार्मूला है। और यदि हम टोटल एंगल निकालना चाहें, टोटल एंगल निकालना चाहें ओमेगा, तो therefore omega equal to integration of D omega होता है। इंटीग्रेशन ऑफ डी ओमेगा का मतलब क्या हुआ कि पूरे इसके सेंटर पर जो एंगल बनेगा पूरा, जैसे हमने तरबूज का एक छोटा टुकड़ा निकाला तो उसका सॉलिड एंगल डी ओमेगा होगा, लेकिन पूरे तरबूज के सेंटर पर जो होगा वो ओमेगा होगा। Omega is the integration of D omega. D omega मतलब छोटा छोटा जो पार्ट है वो सबका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमको ओमेगा मिलेगा, और इसका वैल्यू होता है फोर पाई। ये आप ध्यान रखना, इसका वैल्यू फोर पाई स्टेरेडियन होगा। एस आर लिख दिया मतलब स्टेरेडियन। तो ये फार्मूला आपको याद रखना है, इसका आपको बहुत ज़्यादा यूज होगा physics में, खासकर आपको ट्वेल्थ क्लास में इसको यूज करना पड़ेगा। टॉपिक का नाम भी बता देता हूं मैं, इलेक्ट्रिसिटी में। इलेक्ट्रिसिटी पढ़ते समय गास थ्योरम और मैग्नेटिज्म दोनों में इसका जरूरत पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको पहले से ध्यान में रखना है। जनरली मैं इलेवेंथ क्लास पढ़ाते समय जो कॉन्सेप्ट ट्वेल्थ में यूज होता है उसको स्टूडेंट को पहले से बताते चलता हूँ, इसलिए पहले से बताते चलता हूँ ताकि आपकी थोड़ी सिंसियरिटी डेवलप हो कि भाई ये जो चीज़ हम पढ़ने वाले हैं वो इन फ्यूचर कहाँ कहाँ पर काम आएगा, कहाँ कहाँ हमको यूज़ करना है। ओके, तो एंगल हो गया, सॉलिड एंगल हो गया। Next topic is dimensions of physical quantities. अब हम देखते हैं कि फिजिकल क्वांटिटीज का डायमेंशन क्या होता है। What is dimension? और डायमेंशन का मतलब होता है यह एक सिंबल है, इस सिंबल के हेल्प से हमने फिजिकल क्वांटिटीज को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका बनाया, उसको कहते हैं dimensional, dimensions of the physical quantities. तो सबसे पहले जो इसके डायमेंशन बनाए गए, सबसे पहले मास के लिए देखो, मास, लेंथ, and the time. सबसे पहले जो थ्री फंडामेंटल यूनिट थे अपने पास, मास, लेंथ एंड टाइम, इसको इस तरह से रिप्रेजेंट करने का एक तरीका बनाया गया। ये इसको रिप्रेजेंट करने का एक मेथड है एम एल टी। अभी हम थ्री को बता रहे हैं, वैसे हमारे पास physical fundamental physical quantity seven है, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी सेवन है और पूरे सेवन के डायमेंशन को हम उसके फर्स्ट लेटर के सिंबल से हम रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे यहाँ पर तीन को मैं बता रहा हूँ, M L T, M for mass, L for length and T for time. तो एम, एल और टी के पावर के फॉर्म में जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, एम का पावर ए हो गया, एल के पावर बी हो गया और टी का पावर सी हो गया। इस तरह से लिखने का जो तरीका है, way of representation of fundamental units is dimension analysis, dimension formula. तो ये डायमेंशन इस तरह से लिखते हैं। अब उसमें जो फिजिकल क्वांटिटी वहां एब्सेंट होता है उसके पावर को हम जीरो लिख देते हैं। जैसे मान लो हमको मास का डायमेंशन फार्मूला लिखना है, तो मास का डायमेंशन फार्मूला क्या हो जाएगा, एम नॉट, एम तो है, M L naught T naught. Length का लिखेंगे M naught L T naught और टाइम का लिखेंगे M naught L naught T. इस तरह से डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटी, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के डायमेंशन को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन, और हमारा पूरा चैप्टर इसी के स्टडी पर बेस्ड है। तो आपको डायमेंशन को बहुत ध्यान से समझना है, इसी बेस पर इसको अपने को पूरा पढ़ना है। चलिए क्लियर यहां तक। अब हम देखें आगे, ये है प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी। ये प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी हमको सबसे पहले समझना है कि प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी होता क्या है। प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी का मतलब होता है कि जैसे हमारे पास कोई फिजिकल क्वांटिटीज है, अभी हम जो फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ेंगे तो फिजिकल क्वांटिटीज में जो फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन फार्मूला that means अपन रिप्रेजेंट करेंगे, उसकी प्रॉपर्टी क्या होती है। According to this principle the dimension of fundamental quantities of both the sides, दोनों साइड का जो डायमेंशन होता है फिजिकल क्वांटिटीज का मस्ट बी सेम। मतलब हमारे पास सपोज कोई रिलेशन है, कोई भी अपने पास रिलेशन है, suppose first equation of motion है, सपोज अपने पास फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन है v equal to U plus A T. तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी क्या कहता है? प्रिंसिपल ऑफ होमोजिनिटी कहता है कि लेफ्ट हैंड साइड का जो डायमेंशन फार्मूला होगा वह राइट हैंड साइड के डायमेंशन फार्मूला के इक्वल होगा। ठीक है, the dimension formula of the left hand side is equal to the dimension formula of the right hand side. यहां पर देखो आप, ये जो मैंने आपको बताया कि dimensions of the physical quantities, तो इस फॉर्म में अपन इसको रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन किसी भी फिजिकल क्वांटिटीज का आपको डायमेंशन निकालना है। कुछ और एग्जांपल दे दूंगा यहाँ पर तो ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा। चलिए यहाँ पर मैं कुछ एग्जांपल देता हूँ कि फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन हम निकालेंगे कैसे। जैसे सपोज मेरे को वेलोसिटी का डायमेंशन फार्मूला निकालना है, सपोज वेलोसिटी का डायमेंशन फार्मूला निकालना है तो सबसे पहले मेरे को वेलोसिटी के फार्मूले में जाना पड़ेगा। तो वेलोसिटी का फार्मूला होगा displacement upon time, displacement upon time. अब डिस्प्लेसमेंट लेंथ होता है तो length upon time equal to हो जाएगा L T to the power minus one. तो वेलोसिटी का डायमेंशन फार्मूला इस तरह से हो जाएगा। तो जो फंडामेंटल यूनिट हैं उनके डायमेंशन फार्मूला को हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, लेकिन जो डिराइव्ड यूनिट है वो डिराइव्ड यूनिट के फंडा डायमेंशन फार्मूला को आप इस तरह से निकालोगे। अभी इसका मैं एक तरीका बता देता हूं आपको। उसके बाद जैसे मान लो मुझे एक्सेलरेशन निकालना है, मान लो इसका एक्सेलरेशन निकालना है, तो एक्सेलरेशन इक्वल टू होता है वेलोसिटी अपॉन टाइम। तो इसका कैसे निकलेगा? अब वेलोसिटी का हमको पहले से पता है L T to the power minus one upon T, T ऊपर जाके माइनस हो जाएगा तो L T to the power minus two, ये क्या हो जाएगा, इसका डायमेंशन फार्मूला होगा। देखो जो फिजिकल क्वांटिटी वहां पर एब्सेंट है जैसे एम, तो एम को आप लिख भी सकते हो नहीं भी लिख सकते हो, ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है। आप चाहो तो अगले लाइन में इसको ऐसा भी लिख सकते थे जो कि नेसेसरी नहीं है, मैं बार बार आपको बता रहा हूं, ऐसा लिख सकते हैं M naught L T to the power minus two, ऐसा भी लिख सकते हो। तो ऐसा भी लिख सकते हैं हम, उसको ऐसा भी लिख सकते हैं। सपोज आपको निकालना है फोर्स, नेक्स्ट मैं आपको बताऊं फोर्स का निकालना है, तो फोर्स इक्वल टू क्या होता है, mass into acceleration, mass into acceleration. अब मास का क्या हो जाएगा, कैपिटल एम और इंटू एक्सेलरेशन का भी हमने निकाला है L T to the power minus two, तो हो जाएगा M L T to the power minus two, ऐसा निकाल लेंगे। तो वेलोसिटी का, एक्सेलरेशन का, फोर्स का इस तरह से हम निकालते जाएंगे। That means किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का आपको यदि डायमेंशन फार्मूला निकालना है तो सबसे पहले आपको उसका फार्मूला पता होना चाहिए, फिर फार्मूला में आप सभी फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन को पुटअप करोगे और सॉल्व करोगे तो वो निकल जाएगा। ये इसका पूरा लिस्ट आप जो भी बुक कंसल्ट करते होगे, अब यहाँ पर वन शॉट वीडियो में मेरे को उसका पूरा लिस्ट देने का मतलब नहीं है। आप जो भी बुक कंसल्ट करते होगे, आपके पास जो भी बुक होगा, यदि आपके पास NCERT बुक है या किसी भी राइटर का बुक होगा, तो वहाँ पर पूरे डायमेंशन फार्मूला का एक लिस्ट दिया हुआ है। तो मेरा सजेशन है कि आप धीरे धीरे वो सब डायमेंशन फार्मूला लर्न कर लो, क्योंकि इन फ्यूचर आपको वो फिजिकल क्वांटिटीज़ का डायमेंशन फार्मूला लिखने का जरूरत पड़ेगा कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी और न्यूमेरिकल सॉल्व करने में भी उसका जरूरत पड़ेगा। ओके, तो ये आपको करना है, ये आपको तैयार करना है। और अभी पूरा इलेवेंथ पढ़ते समय, पूरा ट्वेल्थ पढ़ते समय जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज से आप इंट्रोड्यूस हो गए, सबका आपको डायमेंशन फार्मूला पता होना चाहिए। और निकालने का तरीका इतना ही है, चाहे जितना भी मैं निकालूं उसके फार्मूला के बेस पर ही निकालूंगा। ओके, तो ये आपको निकालना है। तो यहाँ पर मैं आपको समझा रहा था, देखो ऐसे आप डायमेंशन फार्मूला मतलब डायमेंशन ऑफ फिजिकल क्वांटिटीज ऐसे निकालोगे। ये फंडामेंटल का बताया, फिर मैंने कुछ डिराइव्ड यूनिट का आपको निकाल के बताया। ऐसे आप प्रैक्टिस कर लेना, आसान है, बस फार्मूला याद रहना चाहिए।
फिर यहाँ पर देख रहे थे प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी, तो मैं यही बता रहा था आपको कि सपोज अपने पास कोई फिजिकल रिलेशन है, फिजिकल रिलेशन मीन्स फार्मूला, तो ये जो फार्मूला जैसे फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन है, अभी आगे पढ़ेंगे हैं सब डिटेल में, तो इसमें इसका जो dimension of left hand side होगा, dimension of left hand side is always equal to dimension of right hand side, तभी ये रिलेशन सही होगा, अदरवाइज सही नहीं होगा। इसको बोलते हैं हम principle of homogeneity. Principle of homogeneity का मतलब होता है कि लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन राइट हैंड साइड के डायमेंशन के इक्वल होना चाहिए। ये याद रखना, क्योंकि इस प्रिंसिपल से हम आगे बहुत से क्वेश्चन करने वाले हैं। Okay okay now next topic. अब यहाँ पर देखो हम देख रहे हैं dimensional analysis and its applications. अभी जो हम डायमेंशनल एनालिसिस पढ़ रहे हैं उसका एप्लीकेशन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके इस चैप्टर का कि भाई डायमेंशन एप्लीकेशन जो हम पढ़ रहे हैं, डायमेंशन फार्मूला जो पढ़ रहे हैं, उसके एप्लीकेशंस क्या है, कि यूज क्या आता है, इसका काम क्या आता है, ये हमको पढ़ना है। तो वन बाय वन हम इसके एप्लीकेशन को स्टडी करते जाते हैं। ये आपका इस क्लास का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो अच्छे से तैयार करना है। स्कूल एग्जाम में जनरली टीचर्स इसमें से क्वेश्चन देते हैं। तो first application is to check the correctness, to check the correctness of a physical equation. मतलब क्या हुआ कि सपोज हमारे पास कोई फिजिकल इक्वेशन है, फिजिकल इक्वेशन का मतलब क्या है, फार्मूला। फिजिकल इक्वेशन को ही हम फार्मूला कहते हैं। तो सपोज अपने पास कोई फिजिकल इक्वेशन है और हमको उसको चेक करके बताना है कि भाई ये जो फिजिकल इक्वेशन है वो राइट है कि रॉन्ग है, करेक्ट है कि इनकरेक्ट है, ये हमको चेक करना है। तो इतना इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है कि डायमेंशन फार्मूला के हेल्प से हम किसी फिजिकल रिलेशन का हम करेक्टनेस चेक कर सकते हैं कि वो सही है कि नहीं। चलिए तो एक एग्जांपल ले लेते हैं इसके लिए, और इसका एक एग्जांपल लेके इसको हम सॉल्व करें। देखो सपोज मैंने इसके लिए एक एग्जांपल ले लिया कि एक रिलेशन है, suppose second equation of motion ले लिया, s equal U T plus one upon two A T square. ये क्या है, एक फार्मूला है जिसको हम सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन कहते हैं। अब इसको हमको चेक करना है कि भाई ये रिलेशन सही है कि गलत है। इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें जितना फिजिकल क्वांटिटीज यूज हुआ है, इस रिलेशन में जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज यूज हुए हैं, सभी फिजिकल क्वांटिटीज के हम डायमेंशन फार्मूला लिख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लिख लें डायमेंशन, डायमेंशन ऑफ एस। तो एस क्या है, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट है, तो वो हो जाएगा M naught L T naught. आपको सबका डायमेंशन फार्मूला याद होना चाहिए तभी आप बना पाओगे ना। उसके बाद हम निकाल लेते हैं डायमेंशन ऑफ ये टाइम टी, टी क्या है, टाइम है यहाँ पर, तो इसका डायमेंशन हो जाएगा M naught L naught T. फिर आया क्या, यू, तो dimension of डायमेंशन ऑफ u मतलब वेलोसिटी, और वेलोसिटी का डायमेंशन होता है m naught L T to the power minus one. फिर यहाँ पर आया एक्सेलरेशन, ये भी हम लिखते हैं dimension of acceleration a equal to हो जाएगा m naught L T to the power minus two. तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, जिस फिजिकल रिलेशन का हमको करेक्टनेस चेक करने की बात करेगा उसमें जितने भी फिजिकल क्वांटिटीज यूज हुए हैं सभी फिजिकल क्वांटिटीज के हम डायमेंशन फार्मूला लिख लेंगे। पहला काम। इसके लिए क्या जरूरी है, इसके लिए जरूरी है कि सबका डायमेंशन फार्मूला हमको याद होना चाहिए, लर्न होना चाहिए कि भाई इसका डायमेंशन फार्मूला इतना होता है। तो ये पूरे वैल्यू को लिख लेंगे। इसके बाद ये वैल्यू को हम इसमें पुटअप करते हैं। तो सबसे पहले अपन निकाल लेते हैं therefore dimension of left hand side. Left hand side का डायमेंशन निकालते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में एस अकेला है और एस का डायमेंशन है, ये हमने लिख के रखा हुआ है m naught L T naught. Suppose this is relation number first, relation number first है। यहाँ पर हमने लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन लिख लिया। अब हम निकालते हैं dimension of right hand side. Dimension of right hand side, dimension of right hand side में ये जितने फिजिकल क्वांटिटीज आपको दिख रहा है, ये सभी फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन को आपको वहां पर पुट करते जाना है। तो u का डायमेंशन फार्मूला देखो यहाँ पर हमने लिखा है, ये होगा m naught L T to the power minus one, ये u हो गया इंटू टी, तो t का क्या हो जाएगा m naught L naught T, इसके बाद plus one upon two acceleration का m naught L T to the power minus two, और उसके बाद टाइम का स्क्वायर, तो m naught L naught T का होल स्क्वायर। ये हमने सभी के डायमेंशन फार्मूला को पुटअप कर दिया। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, देखो यहाँ पर जब ये मल्टीप्लाई होगा, आप ध्यान से समझना, यहाँ पर जब मल्टीप्लाई होगा तो मल्टीप्लाई होने पर m का पावर ऐड होगा, L का पावर ऐड होगा, T का पावर भी ऐड होगा। यहाँ पर m का पावर जीरो है, यहाँ पर भी m का पावर जीरो है, तो जीरो प्लस जीरो जीरो होगा, तो ये हो जाएगा m to the power zero. उसके बाद देखो L, तो L का पावर यहाँ पर वन है, वहाँ पर जीरो है, तो वन जीरो के साथ में ऐड हो गए वन होगा। इसके बाद t का देखो तो t का पावर यहाँ पर माइनस वन है और t का पावर यहाँ पर वन है, that means plus one है, तो minus one plus one zero हो जाएगा, तो ये होगा t to the power zero plus यहाँ पर क्या होगा देखो वन बाई टू। अब यहाँ पर देखो m का पावर जीरो, यहाँ पर भी m का पावर जीरो होगा, स्क्वायर जीरो जीरो ही होगा, तो यहाँ पर हो गया m to the power zero. इसके बाद देखो यहाँ पर L का पावर वन है और यहाँ पर L का पावर क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। तो L का पावर यहाँ पर वन और यहाँ पर L का पावर जीरो प्लस जीरो वन हो गया, ये वन। और t का पावर यहाँ पर देखो t का पावर माइनस टू और यहाँ पर t का स्क्वायर है तो प्लस टू होगा, तो minus two plus two zero होगा, तो t to the power zero हो गया। अब देखो दोनों क्वांटिटी सेम है, एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा three by two m naught L T naught.
अब यहाँ पर ध्यान से देखना, ये जो थ्री अपॉइंट टू है ये कांस्टेंट है और कांस्टेंट वैल्यू का कोई डायमेंशन नहीं होता। जो इस तरह से न्यूमेरिक कांस्टेंट होता है, फिजिकल क्वांटिटी के कांस्टेंट के डायमेंशन होते हैं, आगे मैं समझाऊंगा, धीरे धीरे आप सब समझते जाओगे। लेकिन जो न्यूमेरिक कांस्टेंट होते हैं, three by two is complete numeric constant, तो न्यूमेरिक कांस्टेंट का कोई डायमेंशन नहीं होता, तो उसको हम अवॉइड कर सकते हैं, उसको छोड़ सकते हैं। तो ये मिल जाएगा अपने को M naught L T naught, suppose this is relation number second. अब अपने एक्सप्लेनेशन को बहुत ध्यान से आप समझो। Dimension of left hand side ये है रिलेशन फर्स्ट से, dimension of right hand side ये है। तो यहां पर आप देख रहे हो कि लेफ्ट हैंड साइड का डायमेंशन राइट हैंड साइड के डायमेंशन के इक्वल है। The dimension of left hand side is equal to the dimension of right hand side. ये भी M naught L T naught है, ये भी M naught L T naught है, तो दोनों के डायमेंशन सेम होने से क्या होगा, ये करेक्ट हो जाएगा। तो हम लास्ट में क्या लिखेंगे, thus the given relation is correct. ये क्या है, करेक्ट है। तो यहां पर हम लास्ट में लिख सकते हैं, यहां पर मैं लिख रहा हूं dimension of left hand side, dimension of left hand side equal to dimension of right hand side, therefore the given relation is correct. और यदि दोनों इक्वल नहीं होता तो क्या बोलते हैं, the given relation is incorrect. Okay, तो ये हमारा फर्स्ट एप्लीकेशन हुआ dimension analysis and its applications का पहला। नाउ नेक्स्ट एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। To establish, to establish relation between different physical quantities, that means different different type के फिजिकल क्वांटिटीज में हम क्या कर सकते हैं, रिलेशन क्रिएट कर सकते हैं कि भाई इनके बीच में किस तरह का रिलेशन है। दैट मीन्स हम फार्मूला डिराइव कर सकते हैं। तो to establish relation between different physical quantities, उसके लिए हमने एक एग्जांपल यहाँ पर लिया हुआ है। देखो ये एग्जांपल आप ध्यान से पढ़ो तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पर एक क्वेश्चन है, time period of a simple pendulum depends on effective length, depends on effective length of the pendulum and acceleration due to gravity, deduce the formula. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन क्या कहता है कि किसी फिजिक, किसी सिंपल पेंडुलम का जो टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड ऑफ है सिंपल पेंडुलम, सिंपल पेंडुलम मतलब आप समझते हो एक पेंडुलम होता है, आगे इसी क्लास में लास्ट चैप्टर में पढ़ोगे, जिसको हम एक थ्रेड से लटका के ऑक्सीलेशन कराते हैं, तो उसका जो टाइम पीरियड है, उसका टाइम पीरियड क्या है, उसके इफेक्टिव लेंथ और उसके ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पर डिपेंड करता है। तो उसमें हमको रिलेशन फाइंड करना है कि भाई उसमें क्या रिलेशन होता है, ये रिलेशन हमको फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड होगा ये देखो, इसका सॉल्यूशन देखो तो सबसे पहले पहले लाइन में करना क्या होता है, ध्यान से सुनना। पहले लाइन में हमको क्या करना होता है, जो डिपेंड, जो डिपेंड करता है, जैसे यहां पर कौन डिपेंड कर रहा है, time period, time period depend कर रहा है, तो जो डिपेंड करता है उसको लेफ्ट हैंड साइड में लिखो। सपोज टाइम पीरियड को हमने टी से रिप्रेजेंट किया, बहुत ध्यान से समझना, एक बात आप हमेशा ध्यान रखना, यदि किसी स्टूडेंट का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होते जा रहा है तो वह उस तरह के हजारों क्वेश्चन कर सकता है, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा होगा या आपने कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं किया तो चाहे आप हजार क्वेश्चन करो, नया क्वेश्चन नहीं बना पाओगे। तो physics के सब्जेक्ट का एक इंपॉर्टेंट खासियत यह है कि यदि आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो गया तो one question is more than sufficient, एक क्वेश्चन ही पर्याप्त है। लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ तो कितना भी क्वेश्चन करते रहो कोई फायदा नहीं होने वाला है। इसलिए आप चीज़ों को बहुत ध्यान से समझने का कोशिश किया करो। इसीलिए मैं हर टॉपिक के बाद आपको एक एग्जाम्पल बता रहा हूं ताकि आप उसको अच्छे से समझ सको कि भाई इसको कैसे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आप देखो कि मैंने आपको बताया कि सिंपल पेंडुलम का जो टाइम पीरियड है वो डिपेंड करता है, तो टाइम पीरियड को लेफ्ट साइड में रखो, उसके बाद प्रोपोर्शनल का साइन लगाओ और जितने फिजिकल क्वांटिटीज पर वो डिपेंड करता है उसको राइट साइड में लिखो। जैसे किस पर डिपेंड करता है, इफेक्टिव लेंथ, लेंथ को एल ले लिया, और किस पर डिपेंड करता है, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन जी ले लिया, और किसी पर डिपेंड करता तो उसको भी हम लिखते, मतलब जितने फिजिकल क्वांटिटीज पर वो डिपेंड करेगा उसको इनटू करके लिखते जाएंगे। और उसको लिखने के बाद, उसके लिखने के बाद करेंगे क्या, एल का पावर ए, ठीक है, और एल का पावर ए, जी का पावर बी, और रहते तो और इस तरह से कंटिन्यूअस लिखते जाते हैं। और इसको फिर आगे हम सिंप्लीफाई करते हैं, that implies आगे हम इसको सिंप्लीफाई करें तो t equal to एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई करेंगे k और L to the power a और g to the power b, suppose this is relation number first. ये काम हम सबसे पहले करें तो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है पहला लाइन। पहला लाइन सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है कि पहले लाइन में आपको लिखना है कि जो डिपेंड करता है उसको लेफ्ट हैंड साइड में और जिस जिस पर डिपेंड करता है उसको राइट हैंड साइड में लिखना है और इस तरह से पावर के फॉर्म में लिखना है। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, जितने फिजिकल क्वांटिटीज इसमें यूज हुए हैं सभी के फिजिकल क्वांटिटीज के डायमेंशन फार्मूला को वहां पर हम पुटअप कर देते हैं। तो कैसे पुटअप करेंगे देखो आगे सॉल्व करें। That implies ये टाइम है तो टाइम का dimension formula M naught L naught T ये होगा। आप के को छोड़ दो क्योंकि कांस्टेंट है और इस कांस्टेंट का कोई डायमेंशन फार्मूला नहीं होगा। तो इसके बाद ये एल है लेंथ, तो लेंथ का डायमेंशन फार्मूला क्या हो जाएगा, M naught L T naught और इसका पावर ए हो जाएगा और इनटू ये जी है तो एक्सेलरेशन का डायमेंशन फार्मूला होगा M naught L T to the power minus two और इसका पावर क्या हो जाएगा बी, इस तरह से। तो ये इसका पावर ए हुआ और इसका पावर बी हुआ। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, that implies इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, M naught L naught T equal to, अब मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ m का पावर जीरो है और यहाँ पर m का पावर जीरो है तो m का पावर जीरो ही रहेगा, ये m to the power zero हो गया। अब देखो यहाँ पर L का पावर a होगा और यहाँ पर L का पावर b है और दोनों का मल्टीप्लीकेशन है तो इसके पावर ऐड होंगे तो ये हो जाएगा L to the power a plus b, ये होगा। इसके बाद यहाँ पर देखो t का पावर जीरो है, यहाँ पर t का पावर माइनस टू बी है, तो जीरो तो जीरो है, t का पावर हो जाएगा माइनस टू बी, ये रिलेशन मिलेगा अपने को। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड से क्या करेंगे, इसके डायमेंशन के पावर को कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो कंपैरिजन आया, compare the power of, compare the power of M L and T, compare the power of M L and T both side, compare the power of M L and T both side. तो क्या हो जाएगा, देखो m का पावर यहाँ पर जीरो है, यहाँ पर m का पावर जीरो है, उसको कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर L का पावर जीरो है, यहाँ पर L का पावर a प्लस बी है, तो therefore a plus b equal to zero हो जाएगा। वहां पर t का पावर माइनस टू बी है और यहाँ पर t का पावर वन है, तो minus two b equal to one हो जाएगा। अब इसको आगे हम सॉल्व करें तो दैट इंप्लाइज, इसको यदि मैं सॉल्व करूं नीचे वाले रिलेशन को तो माइनस टू को उधर ट्रांसफर कर दूं तो b का वैल्यू निकल जाएगा माइनस वन अपॉइंट टू। इस तरह से b का वैल्यू माइनस वन अपॉइंट टू निकल गया और इसमें यदि इस रिलेशन में b का वैल्यू पुट कर दूं तो वे minus one upon two equal to zero, therefore a equal to मिल जाएगा वन अपॉइंट टू। इस तरह से a और b का वैल्यू निकल गया, a का वैल्यू वन अपॉइंट टू, a का वैल्यू वन अपॉइंट टू और b का वैल्यू माइनस वन अपॉइंट टू। अब a और b के वैल्यू को हम क्या करें, ये जो रिलेशन फर्स्ट है उसमें अपन पुटअप कर दें, तो therefore from first, therefore from first यहाँ पर यदि हम इसके वैल्यू को पुटअप करें तो t equal to k into L का पावर a, तो L टू दी पावर क्या हो जाएगा वन बाई टू और g का पावर माइनस वन बाई टू होगा। इस तरह से देखो L का पावर वन बाई टू और g का पावर माइनस वन बाई टू, और आगे हम इसको क्या लिख सकते हैं, दैट इक्वल g का पावर डिनोमिनेटर में आ जाएगा, तो that implies t equal to k, एक साथ कंबाइंड इसमें हम रूट लगा देंगे, रूट का मतलब पावर वन बाई टू होता है तो रूट लगा देंगे, और L न्यूमरेटर में रहेगा और g डिनोमिनेटर में चलाएगा। इस प्रकार से जो रिलेशन मिला है t equal to K under root L upon G, ये फिजिकल क्वांटिटी में रिलेशन होगा। ये सिंपल पेंडुलम के टाइम पीरियड निकालने का फार्मूला होगा। यहाँ पर के के जगह में वैल्यू आता है कांस्टेंट, उसको बाद में मैं जब आपको लिमिटेशन पढ़ाऊंगा, जब आपको मैं लिमिटेशन पढ़ाऊंगा तो लिमिटेशन पढ़ाते समय उसको आपको एक्सप्लेन करूंगा। ओके, तो ये T equal to K under root L upon G, ये क्या होगा, इसका फार्मूला होगा। तो ये सेकंड एप्लीकेशन है to establish relation between different physical quantities. ठीक है, second application. Now next application is to convert one system of unit into another. ये तीसरा एप्लीकेशन है। थर्ड एप्लीकेशन क्या कहता है, to convert one system of the unit into another. आपको जनरली पता होगा कि कई बार हमको physics में न्यूमेरिकल्स बनाते समय एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करना होता है, उसको चेंज करना होता है। तो हम फिजिकल क्वांटिटी की सहायता से एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, इसके लिए सबसे पहले मैं आपको एक फार्मूला बता दूं और इस फार्मूला को लर्न करने के बाद इस पर हम एक आपको क्वेश्चन बताएंगे। सबसे पहले हम इसका फार्मूला देख लें। तो फार्मूला यहाँ पर होता है N two equal to N one under bracket M one upon M two to the power A into L one upon L two to the power B और into T one upon T two to the power C. इस तरह से देखो ये हमारा फार्मूला है, इसको कन्वर्ट करने के लिए एक सिस्टम को दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट करने के लिए इसका फार्मूला है। यहां पर कौन-कौन सा वैल्यू क्या है आप ध्यान रखना। Here N one, M one, L one and T one, ये जितने वन वाले वैल्यू हैं ये सब क्या है, गिवन यूनिट है। इनको हम गिवन यूनिट में लिखेंगे, मतलब न्यूमरेटर में हमेशा हम उस यूनिट को लिखेंगे जो हमको क्वेश्चन में गिवन है। न्यूमरेटर में हम वो यूनिट लिखेंगे जो गिवन है, और डिनोमिनेटर में मतलब डिनोमिनेटर में मतलब N two, M two, L two and T two, इसको हम लिखेंगे किसमें, यह है टू कन्वर्ट, तो कन्वर्ट यूनिट है जिसमें हमको कन्वर्ट करना है वो टू होगा। ये बात यदि आप भूले तो क्वेश्चन आप सही नहीं बना पाओगे। ये दोनों बात को आप ध्यान रखना। वन वन वाला जो वैल्यू है वो गिवन वाला रहेगा और टू टू जो वाला वैल्यू है वो कन्वर्ट वाला रहेगा। इस तरह से वन वन वाले वैल्यू को हमको गिवन में पुटअप करना है और टू टू वाले वैल्यू को हमको कन्वर्ट वाले में फिलअप करना है। ठीक है, तो ये इसका फार्मूला हो गया। अब हम इस पर एक क्वेश्चन देख लेते हैं। इस पर हम एक क्वेश्चन सॉल्व करें तो देखो ये हमने एक क्वेश्चन लिया है इसके लिए।
इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। इसके लिए देखो ये बहुत बेस्ट एग्जाम्पल है और इसी एग्जाम्पल को हमको सॉल्व करके आपको एक्सप्लेन करना है कि ये कैसे बनता है। क्वेश्चन है the unit of work in the M K system. The unit of the work, work का यूनिट एम के सिस्टम में जूल होता है। कन्वर्ट इनटू अर्ग, अर्ग क्या होता है? CGS, unit of the work in CGS system. अब क्वेश्चन को आप ध्यान से समझो, आपको गिवन क्या है? गिवन है वर्क का यूनिट एम के सिस्टम में, that is joule, and convert किस में करना है? उसको कन्वर्ट करना है हमको अर्ग में, which is the unit of CGS system, जो कि सीजीएस सिस्टम का यूनिट है। तो हमको एम के सिस्टम में जो जूल है उसको सीजीएस सिस्टम में अर्ग में कन्वर्ट करना है। क्वेश्चन आ गया समझ में? अब इसको किस तरह से हम कन्वर्ट करेंगे इस फार्मूला के हेल्प से, उसको हमको देखना है। तो सॉल्यूशन क्या है इसका देखो, सबसे पहले देखो कि क्या दिया है यूनिट। यूनिट किसका यूनिट दिया है? यूनिट दिया है वर्क का। ये हमको वर्क का यूनिट देना है। तो सबसे पहले हमको यह देखना है कि भाई हमको जो यूनिट दिया है वो किसका यूनिट है। जब तक आप ये डिसाइड नहीं कर पाएंगे कि वर्क का यूनिट क्या है तब तक आप डायमेंशन फार्मूला, तब तक आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे। तो अब इसके बाद लिखें हम इसका डायमेंशन फार्मूला। तो डायमेंशन फार्मूला इसका हम निकालें, dimension of work. Dimension of work क्या होगा भाई? देखो वर्क इक्वल टू क्या होता है? Force into displacement. Work equal to force into displacement, जैसे याद है तो अच्छी बात है, अदरवाइज वर्क इक्वल टू होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। फोर्स मैंने बताया M L T to the power minus two, और ये हो जाएगा, ये तो हो जाएगा M L square T to the power minus two. वैसे आपको याद रहे तो ज़्यादा अच्छा है। ये वर्क का डायमेंशन फार्मूला होता है। तो डायमेंशन ऑफ वर्क हो जाएगा M L square T to the power minus two. ये हम सबसे पहले एक एक स्टेप आप ध्यान से समझते जाना। सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि हमको जो फिजिकल क्वांटिटी दिया हुआ है उसका डायमेंशन फार्मूला क्या है। पहला काम ये है। जब हमको पता चल जाएगा कि डायमेंशन फार्मूला क्या है फिजिकल क्वांटिटी का, तो वहां पर here, here M का पावर ए होता है तो ए इक्वल टू वन हो गया, एल का पावर बी होता है तो बी इक्वल टू टू हो गया, और सी का पावर ये टी का पावर ये सी माइनस टू हो गया। तो here A equal to one, B equal to two, C equal to minus two. अब यहां पर देखो कि वर्क में हमको जो गिवन यूनिट है, यहां पर मैं आपको लिख दूं कि हमको जो गिवन यूनिट है, गिवन है वो एम के एस है, और जो कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट करना है वो क्या है, सी जी एस है। ये आपको पता होना चाहिए कि गिवन यूनिट एम के एस है जो कि जूल है, और जिसमें कन्वर्ट करना है वो अर्ग है, ये हमको अर्ग है कन्वर्ट करना है। तो हमने जो फार्मूला भी आपको बताया, जो फार्मूला हमने पीछे बताया, एक फार्मूला मैं एक बार और लिख देता हूं। फार्मूला में क्या बताया, N two equal N one M one upon M two to the power A, L one upon L two to the power B and T one upon T two to the power C. अभी मैंने आपको ये वाला फार्मूला बताया, ये फार्मूला बताया, इस फार्मूला को वहां पर लिख देंगे और गिवन में वन वन लिखेंगे और कन्वर्ट करने में टू टू लिखेंगे। दैट इक्वल, अब वैल्यू हम यहाँ पर पुट करें, that equal N one के एन वन रहने दो, एम वन क्या है, गिवन है, अभी बताया कि वन वाला गिवन होता है और आपका गिवन यूनिट क्या है, एम के एस है, गिवन यूनिट एम के एस है, तो एम के एस होने पर ये जो एम है उसको हम लिखेंगे के जी। क्यों के जी लिखेंगे, क्योंकि गिवन यूनिट एम के एस में है और एम के एस में मास का यूनिट होता है के जी, तो यहाँ पर एम वन के जगह के जी लिखेंगे और एम टू क्या है, कन्वर्ट करने वाला यूनिट है, कन्वर्ट यूनिट सी जी एस है और सी जी एस सिस्टम में मास का यूनिट होता है ग्राम, तो हम के जी अपान क्या लिखेंगे, ग्राम लिखेंगे और पावर ए, और ए का पावर हमको यहां से पता है तो उसका पावर क्या लिखेंगे, वन। तो ये आपको वैल्यू पुटअप करना आना चाहिए। तो न्यूमरेटर में आप गिवन यूनिट को लिखोगे और डिनोमिनेटर में जो कन्वर्ट करना है उस यूनिट को, इसमें मिस्टेक मत करना। यदि आपको इस क्वेश्चन को अर्ग को जूल में चेंज करने के लिए बोलता है, अर्ग को जूल में, तो न्यूमरेटर में सीजीएस लिखते और डिनोमिनेटर में एमकेएस लिखते। यहां मिस्टेक किए आप, यदि आप यहां मिस्टेक किए तो गया, पूरा आंसर ठीक उल्टा आ जाएगा। तो यहां पर थोड़ा केयर करना है, इसीलिए मैंने यहां पर सब चीज बहुत क्लियर कट बता दिया है। ऐसा जनरली बुक्स वगैरह में डिटेल डिक्लेयर नहीं रहता, बस फार्मूला देके क्वेश्चन दे देते हैं। लेकिन चूंकि हमारा ये क्लास है तो हम एक एक चीज़ को आपको बहुत डेप्थ में डिस्कस कर रहे हैं, बहुत ध्यान से आप समझना उसको। बुक और क्लास के स्टडी में बहुत डिफरेंस होता है। L one upon L two, तो एल वन अब क्या हो जाएगा, ये मीटर और अपान सेंटीमीटर, और बी का पावर यहाँ पर टू है तो हमने टू लिख दिया। इसके बाद यहाँ पर देखो T one upon T two, तो ये सेकंड होता है, ये भी सेकंड होता है, सेकंड अपान सेकंड, इसका पावर माइनस टू, ये हो जाएगा। क्लियर यहाँ तक? अब मैं इसको यहीं पर सॉल्व कर दूं, साइड में ही कर दूं तो ज़्यादा बेटर है। यहाँ पर मैं सॉल्व कर रहा हूं, ध्यान से समझना। दैट इक्वल, अब देखो यहाँ पर अब हमको क्या करना है, केजी को ग्राम में चेंज करना है। केजी को ग्राम में क्यों चेंज करना है, क्योंकि हमको उसको कन्वर्ट करना है। तो किलोग्राम को हम ग्राम में चेंज कर दें तो क्या हो जाएगा, एन वन ये हो जाएगा थाउजेंड ग्राम, तो थाउजेंड अपान वन और पावर वन को लिखने का जरूरत नहीं है, पावर वन तो वन है। इसके बाद मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, hundred centimetre upon one centimetre और इसका पावर टू है, और सेकंड अपान सेकंड तो वन अपान वन होगा, इसका पावर माइनस टू, क्योंकि सेकंड सेकंड का सभी यूनिट में सेकंड ही होता है, तो सेकंड अपान सेकंड वन हो जाएगा, वो कैंसिल आउट हो जाएगा समझ लो। आगे हम इसको सॉल्व करें तो दैट इक्वल एन वन, ये हो जाएगा थाउजेंड, थाउजेंड को हम लिख सकते हैं टेन का पावर थ्री, ये टेन का पावर थ्री हो जाएगा। यहाँ पर देखो, यहाँ पर इसको टेन का पावर टू लिख सकते हैं, किसको, हंड्रेड को, तो टेन का स्क्वायर हो गया, टेन का स्क्वायर और पावर ये टू में चला गया इस तरह से, तो power two into two four हो जाएगा, टू इंटू टू फोर और four three seven, that equal ये हो जाएगा एन वन। अब हमको क्या बोला है, द यूनिट ऑफ वर्क, इसको वन ले सकते हैं अपन, तो इसको वन ले लिए, ये हो जाएगा ten to the power seven erg, ten to the power seven erg, this is the final answer. इसका मतलब क्या हुआ कि one joule equal to, therefore, therefore हम लिख सकते हैं one joule equal to ten to the power seven erg, ये कन्वर्ट हो जाएगा, तो one joule ten to the power seven erg के इक्वल होता है। तो ये इसका मेथड है। इस तरह से आप किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को आप कन्वर्ट कर सकते हैं एक यूनिट से दूसरे यूनिट में, बस आपको ये फार्मूला पता होना चाहिए। तो थर्ड नंबर का एप्लीकेशन हुआ। इसके बाद हम इसका फोर्थ और लास्ट एप्लीकेशन देखते हैं, जो कि बहुत ही आसान है। ये जो लास्ट एप्लीकेशन है फोर नंबर का, ये बहुत आसान है। वैसे तीन एप्लीकेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो शुरुआत में मैं बताया, यह तो बस ऐसी है। ये क्या कहता है, to determine the unit of, to determine the unit of a physical quantity. हमको यहाँ पर फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट डिटरमाइन करना है कि भाई फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, एक एग्जाम्पल को ध्यान से देखो आप। ये बोलता है to find the, to find the unit of work. चलो वर्क का ही हमने एग्जाम्पल लिया, in S I by dimensional method. बोलता है कि आप वर्क का यूनिट निकालो डायमेंशन फार्मूला के हेल्प से। तो डायमेंशन फार्मूला का हेल्प लेना है और बनाना है उसका यूनिट। तो कैसे सॉल्व करेंगे देखो, इसका सॉल्यूशन क्या होगा। सॉल्यूशन इज, अब हम यहां पर लिखेंगे डायमेंशन ऑफ, अभी हमने यूज किया है dimension of work equal to हो जाएगा M L square T to the power minus two. अब आपको कुछ नहीं करना है, इसमें जो जो फिजिकल क्वांटिटी यूज हुआ है उसके units लिख देना है। जैसे फर्स्ट क्या है मास, तो मास का क्या हो जाएगा केजी। फिर ये क्या है लेंथ, लेंथ का हो जाएगा मीटर स्क्वायर, और ये टाइम, टाइम का सेकंड, तो सेकंड इनवर्स स्क्वायर, ये इसका यूनिट हो गया। तो इस तरह से वर्क का जो यूनिट होता है KG metre square second inverse square होता है, और इसी को हम सिंगल वर्ड में क्या कह देते हैं जूल।
साइंटिस्ट के नाम पर इसी को जूल कह देते हैं। एक्चुअल में जूल जो हम कहते हैं ना, वो जूल तो साइंटिस्ट का नाम है। जूल का मतलब होता है KG metre square second inverse square. इसी को हम सिंगल वर्ड में जूल कहते हैं, जूल के रेस्पेक्ट के लिए कि भाई जूल ने इसको बताया था, वर्क का यूनिट जूल ने बताया था, तो जूल के नाम पर उसको जूल कह देते हैं। बाकी जूल का मतलब ये होता है। ओके, तो ये हमारा एप्लीकेशन क्या कहता है, to determine the unit of a physical quantity. तो ये फोर एप्लीकेशन हमने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन किया। फोर एप्लीकेशन डायमेंशन फार्मूला के बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। और इसके बाद क्या करना है अपने को आगे टॉपिक देखना है। तो पहले आपको सबसे पहले डायमेंशन फार्मूला का एप्लीकेशन अच्छे से तैयार करना है, ये आपके एग्जाम में आता ही है। Now next topic is, next topic है हमारा, देखो limitation of, limitations of dimensional analysis. मतलब यहाँ पर जो हमने डायमेंशन फार्मूला पढ़ा, यहाँ पर हमने जो डायमेंशन फार्मूला पढ़ा, डायमेंशन फार्मूला का एप्लीकेशन पढ़ा, उसके अपने कुछ लिमिटेशंस हैं। लिमिटेशंस हैं मतलब क्या हुआ कि कुछ लिमिट तक ही वो फॉलो कर सकते हैं इसको, उस लिमिट तक। किसी भी चीज़ का लिमिटेशन मतलब होता है उसकी सीमा कि भाई ये कहाँ तक सही है। तो इसके लिमिटेशन में सबसे पहला लिमिटेशन, कई बार एग्जाम में पूछता है कि इसके क्या क्या लिमिटेशन है, कि क्या भाई ये हमेशा काम करता है। तो first limitation is the method does not give an information about the dimensionless constant. मतलब क्या बोलता है ये कि जो डायमेंशनलेस कांस्टेंट होता है, जैसे अभी आपने देखा, आपने अभी क्या देखा कि ये जो फार्मूला हमने डिराइव किया, ये, ये डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, के, के यहाँ पर डायमेंशनलेस कांस्टेंट है, उसको ये नहीं बता पाता। मतलब एक्चुअल में जो रियल जब हम इसका फार्मूला डिराइव करते हैं तो वहां पर आना चाहिए टू पाई। तो ये हमारा एप्लीकेशन यही कह रहा है, एक बार आप इसको ध्यान से समझो कि इसका कहना है कि the method does not, does not give any information about the dimensionless. मैं यहाँ पर इस एग्जाम्पल के फॉर्म में भी आपको बता देता हूँ कि जैसे अभी हमने t इक्वल टू क्या किया, k root of L upon G, ये हमने डिराइव किया, जबकि होता क्या है t equal to two pi under root L upon G होता है। एग्जाम्पल भी मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो डायमेंशनलेस कांस्टेंट है उसको ये नहीं बता पाता। मतलब इसका लिमिटेशन ये है कि ये फिजिकल क्वांटिटी में रिलेशन तो बताता है, लेकिन फिजिकल क्वांटिटी में रिलेशन बताने के साथ साथ ये नहीं बता पाता कि उस कांस्टेंट का वैल्यू कितना होगा। ये एक लिमिटेशन इसका ये है। इसके बाद देखो इसका second, if formula contains more than one terms it can not be establish with this formula.
मतलब अभी हमने सेकंड एप्लीकेशन में क्या पढ़ा कि ये फिजिकल क्वांटिटीज में रिलेशन बनाता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं, पहला एप्लीकेशन पढ़ा कि फिजिकल क्वांटिटी में रिलेशन तो बनाता है, अभी हमने देखा कि T equal to two pi root of L upon G, हमने रिलेशन बना दिया, लेकिन जिसमें मोर देन टू टर्म्स हों, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल यदि मेरे को इसमें ये रिलेशन बनाना है, क्या v square equal to U square plus two A S, तो इस फार्मूला को ये डिराइव नहीं कर सकता। क्यों? क्यों इसमें मोर देन, देखो लिखा है मोर देन वन टर्म्स, यदि एक से ज्यादा टर्म्स हो तो उसमें रिलेशन नहीं बना सकता, और इसमें मोर देन वन टर्म्स है, मतलब टू टर्म्स है राइट हैंड साइड में, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है write the limitation of dimension formula या dimensional analysis. And third is, तीसरा क्या कहता है देखो, by this method we can not identify, we can't identify that either the quantity is vector और स्केलर। देखो भाई ये बेचारा यहाँ भी फेलियर है, बोलता है कि हम कोई फिजिकल क्वांटिटीज पर रिलेशन वगैरह निकाल लेते हैं, लेकिन ये, ये नहीं बता पाता कि जो फिजिकल क्वांटिटी है वो स्केलर है कि वेक्टर है, मतलब ये वेक्टर और स्केलर डिटरमाइन नहीं कर पाता। ओके, तो इस तरह से देखो डायमेंशन फार्मूला का अपना एक लिमिटेशन है, तो डायमेंशन फार्मूला उससे आगे काम नहीं कर पाता। तो डायमेंशन फार्मूला का एनालिसिस है। यहां तक हमारा डायमेंशन फार्मूला का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होता है। अब इसके बाद हमको न्यू टॉपिक स्टार्ट करना है और न्यू टॉपिक में हम स्टार्ट करेंगे क्या, सिग्निफिकेंट फिगर। सिग्निफिकेंट फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है कैलकुलेशन के लिए, खासकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसे क्वेश्चन आता है, NEET में तो हमेशा रिकॉर्ड है कि इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। और सिग्निफिकेंट फिगर आपको कैलकुलेशन करने के बाद आंसर लिखने के लिए भी हेल्पफुल होगा। तो सिग्निफिकेंट फिगर के अपन रूल्स पढ़ लेते हैं। देखो सिग्निफिकेंट फिगर का रूल क्या है, सिग्निफिकेंट फिगर सबसे पहले हम देखें कि सिग्निफिकेंट फिगर हो, फिगर होता क्या है। सिग्निफिकेंट फिगर मतलब जो प्रॉपर हमारा जो फार्मूला होता है, जो प्रॉपर हमारा फार्मूला होता है उसको अप्लाई करने के बाद जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो कैलकुलेशन करने के बाद हमको जो रिजल्ट मिलता है उसमें जितने फिगर हमारे यूजफुल होते हैं, जितने फिगर जरूरी होते हैं, जितने फिगर को हमको बताना होता है कैलकुलेशन के लिए, उसको हम सिग्निफिकेंट फिगर कहते हैं। अब सिग्निफिकेंट फिगर फाइंड करने के लिए हम यहाँ पर कुछ रूल्स आपको बता रहे हैं, ये रूल्स को आपको ध्यान में रखना है, क्लियर। तो ये जो सिग्निफिकेंट फिगर है इसमें सबसे पहला रूल हमारा आप देख रहे हो यहाँ पर, ये है all the zeros, all the non zeros digits are significant.
All the non zeros digits are significant. Significant number मैं आपको एग्जाम्पल के हेल्प से समझाऊंगा। एग्जाम्पल, एक एक एग्जाम्पल देते जाऊंगा रूल के बाद और उसको बताते जाऊंगा कि उसका मतलब क्या होता है। देखो तो पहला सिग्निफिकेंट फिगर के लिए हमने यहाँ पर जो आपको एक्सप्लेन किया हुआ है, देखो all the non zero digits. Non zero digits मतलब जिसमें जो जीरो है वो ना हो, नॉन डिजिट्स। तो यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन करते जा रहा हूँ कि इसमें सिग्निफिकेंट नंबर कितने होंगे। तो नॉन जीरो नंबर कौन कौन सा है, थ्री और फाइव। यहाँ पर थ्री एंड फाइव ये नॉन जीरो नंबर्स हैं, तो ये सिग्निफिकेंट नंबर काउंट होंगे, मतलब इसका सिग्निफिकेंट नंबर कितना होगा, टू होगा। ओके, तो सिग्निफिकेंट नंबर इसका टू हो जाएगा, ये आप ध्यान रखो। इसके बाद बहुत सारे रूल्स आपको क्लियर होते जाएंगे, बनते जाएंगे आपको। देखो अगला रूल क्या कहता है, all the zeros between two non zero digits. देखो रूल चेंज हो गया थोड़ा, अब ऐसा नहीं है कि जीरो को सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट नहीं किया जाएगा। जीरो को सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट कब नहीं किया जाएगा, जब इस तरह से वो लास्ट में हो, लेकिन टू नॉन जीरो के बीच में हो, टू नॉन जीरो डिजिट्स के बीच में यदि सिग्निफिकेंट नंबर हो तब हम उसको काउंट करते हैं सिग्निफिकेंट में। ठीक है, जैसे यहाँ पर एग्जांपल देखो, उसी एग्जांपल को मैंने दोबारा लिखा, अब ये दोनों जीरो को मैंने थ्री और फाइव के बीच में रख दिया, तो यहाँ पर सिग्निफिकेंट फिगर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। इतना सटीक एग्जाम्पल आपको दूंगा सभी रूल के लिए कि बिल्कुल एक बार आप सुनोगे फॉर एवर प्रिपरेशन हो जाएगा वो। इसलिए बहुत ध्यान से एक एक रूल को और एक एक एग्जाम्पल को आपको समझते जाना है कि किस रूल के लिए मैं आपको किस तरह के एग्जाम्पल दे रहा हूं। ओके, तो यहां तक क्लियर आपको। देखो नेक्स्ट रूल, नेक्स्ट रूल हमारा क्या कहता है, देखो if the number is less than one, यदि नंबर क्या हो एक से लेस हो, छोटा हो, the zeros on the right of decimal points but to the left of the first non zero digits are not significant number. इसका मतलब क्या हुआ, देखो यहां पर आप एग्जांपल में देखो, यहां पर जब हम सिग्निफिकेंट नंबर लेंगे तो ये दोनों जीरो सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि ये डेसिमल के बाद के, ये डेसिमल के बाद के जीरो हैं, तो डेसिमल के बाद के जीरो सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट नहीं होगा, लेकिन ये वाला जीरो सिग्निफिकेंट में काउंट होगा। तो यहाँ पर जो सिग्निफिकेंट नंबर होगा वो कितना होगा, फोर होगा। ये सिग्निफिकेंट नंबर का वैल्यू फोर होगा। क्लियर? तो ये रूल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम्पल, रूल से उतना क्लियर नहीं होगा जितना एग्जाम्पल से क्लियर होगा। इसीलिए मैं सबका आपको प्रॉपर रूल बताते जा रहा हूँ और रूल के अकॉर्डिंग आपको प्रॉपर एग्जाम्पल बताते जा रहा हूँ, उसके अकॉर्डिंग आपको समझना है इसको। Next, the terminal of trailing zero in a number without a decimal point are not significant. मतलब क्या कहता है कि यदि हम क्या करें उसके क्या करें ट्रेलिंग करें जीरोस को, मतलब यदि हम यूनिट चेंज करें, मतलब यूनिट चेंज करें, चेंज द यूनिट, यदि हम यूनिट को चेंज कर दें, जैसे यहाँ पर देखो 123 मीटर है, तो 123 मीटर में सिग्निफिकेंट नंबर कितना होगा, 3 होगा। लेकिन यदि हम इसको सेंटीमीटर में चेंज कर दें तो 12300 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो अभी आपको मैं बताया हूं कि लास्ट के जो 2 जीरो हैं ये सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट नहीं होंगे, that means ये भी, इसका भी सिग्निफिकेंट 3 होगा। यहाँ पर इसको मिलीमीटर में चेंज कर दिया तो 3 जीरो आ गया, तो यहाँ पर भी सिग्निफिकेंट 3 होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, मतलब सीधा सीधा आप ये कह सकते हो कि यदि हम किसी फिजिकल क्वांटिटी का यूनिट को चेंज करें, मीटर को सेंटीमीटर बना दें, सेंटीमीटर को मिलीमीटर बना दें, मिलीमीटर को एंगस्ट्रॉम बना दें, तो ओनली जीरो चेंज होते जाता है। आपको मालूम है आगे केवल जीरो चेंज होगा और नॉन जीरो को अपने को क्या करना है, जीरो को क्या करना है, सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं करना है। तो देखो यहाँ पर 123 मीटर का भी सिग्निफिकेंट 3 होगा, 12300 सेंटीमीटर का भी 3 होगा, 123000 मिलीमीटर का भी सिग्निफिकेंट नंबर 3 होगा। ये रूल आपको याद रखना है। ओके, क्लियर यहां तक? नेक्स्ट, Next rule क्या कहता है देखो, the trailing zeros in a number with a decimal points are significant.
Updates have been applied.
ये बोलता है कि ये क्या होगा, जब वो ट्रेलिंग नंबर में होगा वो सिग्निफिकेंट में होगा। जैसे यहां पर एग्जांपल में देखो, यहां पर डेसिमल 3.5 के बाद 2 जीरो लगा हुआ है, 3.5 के बाद डबल जीरो लगा हुआ है, तो यहां पर ये सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट होगा, ये जीरो अब काउंट होगा। यदि सिर्फ 500 रहता, थोड़ा ध्यान देना, यदि 3500 रहता, 3500, तो यहां पर सिग्निफिकेंट नंबर कितना होता, 2, यहां पर सिग्निफिकेंट नंबर 2 होता। लेकिन यहां पर हमने डेसिमल लगा दिया, यहां पर डेसिमल लगा दिया तो फिर सिग्निफिकेंट नंबर 4 हो जाएगा, यहां पर सिग्निफिकेंट नंबर 4 हो जाएगा। ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो ये रूल में क्या लिखा हुआ है, the trailing zeros का मतलब हुआ ये जो जीरो है डेसिमल के बाद, in a number with a decimal point are significant, decimal point के साथ में सिग्निफिकेंट होगा। यहां पर भी कितना होगा, ये वाला जीरो काउंट नहीं होगा, ये वाला जीरो काउंट, लेकिन ये वाला जीरो काउंट होगा, तो यहां पर भी सिग्निफिकेंट नंबर 4 होगा। भाई एग्जाम्पल को बहुत ध्यान से आप समझना, एग्जाम्पल को बहुत ध्यान से समझना। मैं बार बार आपको बोल रहा हूं कि मैंने इतने क्लासेस लिए हैं सिग्निफिकेंट नंबर पर स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है, इसलिए मैं हमेशा इसको रूल से ज़्यादा एग्जाम्पल के हेल्प से समझाता हूँ। रूल्स तो याद नहीं रहते हैं लेकिन एग्जाम्पल याद रहते हैं कि किस तरह के सिचुएशन में हमको सिग्निफिकेंट नंबर क्या काउंट करना है। Okay, now next rule is the power of 10 is irrelevant to the determination of significant figures. अब देखो इरिलेवेंट, इरिलेवेंट का मतलब क्या हो गया यहाँ पर कि two point three into ten to the power ten, तो ये रिलेवेंट नहीं है, इरिलेवेंट है, इसको सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं किया जाएगा। यहाँ पर सिग्निफिकेंट नंबर कितना होगा, 2 होगा। मतलब कहीं पर भी यदि हम क्या करें, 10 के पावर में लिखें, किसी वैल्यू को 10 के पावर में लिखें, तो वो सिग्निफिकेंट नंबर में काउंट नहीं होता। तो ये रूल है हमारा सिग्निफिकेंट नंबर के लिए। नेक्स्ट, अभी बहुत से रूल हैं, एक एक करके देखते जाओ। देखो अब जो हम देख रहे हैं यहाँ पर, ये थोड़ा ध्यान देना, यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल ऐड करके ही दिखा दिया है, जिसको थोड़ा आपको ध्यान से समझना है। Rules for arithmetic operations with significant figures. Arithmetic operations मतलब we have 4 types of arithmetic operations, addition, subtraction, multiplication and division. तो 4 टाइप के हमारे पास जो मैथमेटिकल ऑपरेशंस होते हैं, ये मैथमेटिकल ऑपरेशंस में हम सिग्निफिकेंट नंबर को कैसे काउंट करते हैं ये आपको समझना है। तो सबसे पहले देखो, in addition, in addition और सब्ट्रैक्शन, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में बहुत ध्यान से समझो, यह सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, यह सबसे इंपॉर्टेंट रूल है। ये आप ध्यान से नहीं समझोगे तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि एक्चुअल में सिग्निफिकेंट का एडिशन में हम कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पर देखो, in addition और subtraction the final result should retain as many decimal places as are there in number with least decimal places. Least decimal places is important sentence. Least decimal मतलब जिसका सबसे छोटा डेसिमल होता है उसको हम काउंट करते हैं। यहाँ पर हमने एक एग्जांपल लिया है, देखो एडिशन का, एट द फॉलोइंग। यहाँ पर हमारे पास ये 4 डिजिट्स हैं, ये, ये, ये और ये, ये सबको हमने ऐड किया। मैं ऑलरेडी इसको ऐड करके यहाँ पर रख दिया हूँ ताकि आपको मैं एक्सप्लेन कर सकूँ इसको कि किस तरह से, फिर एडिशन में टाइम वेस्ट होता तो मैंने एग्जाम्पल को कंप्लीट एडिशन करके शो कर दिया। अब जब हम इसको ऐड करेंगे तो ऐड करने के बाद हमारा रिजल्ट आया है ये 1020.886। अब बहुत ध्यान से समझना, रूल क्या कहता है कि ये जो 4 डिजिट हमने ऐड किया है इसमें लिस्ट डेसिमल वाला, लिस्ट सिग्निफिकेंट नंबर वाला नंबर कौन सा है। तो आपको पता है कि ये जो है ये 5.8, ये 5.8 है, ये क्या है, लिस्ट डेसिमल है, लिस्ट नंबर है ये। और इस लिस्ट नंबर में देखो क्यों इसका सिग्निफिकेंट नंबर क्या है, 2 है, बाकी सबका सिग्निफिकेंट नंबर इससे ज्यादा है।
अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमको इसी को फॉलो करना होगा, मतलब जो लिस्ट डेसिमल वाला है, लिस्ट डेसिमल क्या है, 5.8 है, और 5.8 में डेसिमल के बाद सिंगल डिजिट हमने लिया है, तो यहाँ पर भी हम डेसिमल के बाद सिंगल डिजिट लेंगे, मतलब 1020.8 को लेंगे। लेकिन आगे यहाँ पर आंसर में 9 लिखा गया है, तो उसका रूल क्या है, राउंड ऑफ करने का रूल क्या है कि यदि इस नंबर के बाद, अब यहाँ ध्यान से सुनना, यदि इस नंबर के बाद 8 के बाद का जो नंबर है, जो कि यहाँ पर क्या है 8 है, तो इसका वैल्यू, उसका वैल्यू यदि greater than or equal to 5 हो, यदि वो उसका value greater than or equal to 5 हो, 5 से बड़ा हो, तो देखो यहाँ पर 8 का वैल्यू 5 से बड़ा है, तब हम क्या करेंगे, इसके पहले वाले नंबर में एक इंक्रीज कर देते हैं, मतलब ये जो एट, 8 था उसको हम क्या बना देंगे, 9 बना देंगे। ये रूल होता है सिग्निफिकेंट नंबर में कि डेसिमल के बाद जो नंबर हम कंप्लीट लिखने वाले हैं उसके बाद का नंबर यदि 5 आर ग्रेटर देन 5 हो, five, five is also including 5, जैसे 5 होगा तो भी इंक्लूड होगा ना। कई लोग को 5 में कंफ्यूजन होता है, कई लोग मेरे क्लास में पूछते हैं कि सर 5 रहेगा तो क्या करेंगे, तो भाई 5 रहेगा तो भी हम सामने वाले नंबर में 1 इंक्रीज करेंगे, और 5 से ग्रेटर रहेगा तब तो करेंगे ही। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। और यहाँ पर आपको सिग्निफिकेंट नंबर यदि पूछेगा तो 1 2 3 4 5, यहाँ पर सिग्निफिकेंट नंबर 5 हो जाएंगे। तो एडिशन इस तरह से किया जाता है और हम सब सिग्निफिकेंट नंबर उसके बता सकते हैं। ओके, तो हो गया सब्ट्रैक्शन का एग्जाम्पल। अब हम देखें एडिशन का हो गया, अब हम एग्जाम्पल देखते हैं किसका, सब्ट्रैक्शन का। ये देखो इन मल्टीप्लिकेशन, अच्छा एक मिनट, हमने ठीक है, बस सब्ट्रैक्शन का एग्जाम्पल देने का जरूरत नहीं है, सब्ट्रैक्शन का एग्जाम्पल देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसा एडिशन में रूल है एग्जैक्ट वही सब्ट्रैक्शन में रूल है, तो उसके लिए फिर अलग से कुछ एग्जाम्पल जरूरत नहीं है। अब हम आपको समझा देते हैं सीधा मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन। तो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में भी यही रूल होता है। देखो ये है, इसमें हमने दोनों एग्जाम्पल लिया हुआ है, ये मल्टीप्लिकेशन का एग्जाम्पल है और ये डिवीजन के एग्जाम्पल। तो ये दोनों नंबर को हमने मल्टीप्लाई किया। देखो दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करने के बाद हम लिस्ट देखेंगे तो 2.02 ये लिस्ट वैल्यू है, ये लिस्ट वैल्यू है। तो जो आंसर आएगा मल्टीप्लाई करने से ये आंसर आया है। तो इस लिस्ट वैल्यू में डेसिमल के बाद 2 प्लेस है, तो डेसिमल के बाद 2 प्लेस मतलब हमको यहाँ पर 4 और 6 को लेना है, डेसिमल के बाद 4 और 6 को लेना है। तो ये दोनों डिजिट को हम लेंगे डेसिमल के बाद, लेकिन इसके बाद का नंबर 7 है जो कि 5 से ग्रेटर है, तो 5 से ग्रेटर होने के कारण ये 6 को हम क्या लिख लेंगे, 7। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान है, सिग्निफिकेंट नंबर एक्चुअल में उस स्टूडेंट को डिफिकल्ट लगता है जिसको ये सब चीज़ एक्सप्लेन ही नहीं किया गया है। यदि कोई टीचर अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दे या आप खुद से रूल्स को यदि एग्जाम्पल के साथ अच्छे से पढ़ लें तो सिग्निफिकेंट नंबर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद देखो डिवीजन, ये डिवीजन है तो डिवीजन में देखो यहाँ पर सेवन फाइव डबल जीरो और ट्वेंटी पॉइंट एट थ्री। अब यहाँ पर देखो इसको देख के लग रहा हो आपको बड़ा नंबर है, लेकिन नहीं, यही लिस्ट नंबर है, क्योंकि इसके पास लिस्ट सिग्निफिकेंट नंबर है, इसके पास सिग्निफिकेंट नंबर कितने हैं, टू। ये लास्ट के दोनों जीरो काउंट नहीं होंगे, रूल में बताया तो ये है। तो अब यहाँ पर देखो हमको चूंकि इसमें टू है तो यहाँ पर हमको क्या करना है, इसी के अकॉर्डिंग अपने को वर्क करना है। तो थ्री सिक्स जीरो, ये three six zero point zero five five, तो यहाँ पर हमको कितना लेना है, थ्री डिजिट लेना है, मतलब टू सिग्निफिकेंट नंबर लेना है। हमको टू सिग्निफिकेंट लेना है तो हमने लिया थ्री सिक्स जीरो, क्योंकि इसमें सिग्निफिकेंट नंबर कितना आएगा, टू आएगा। ये वाला जीरो काउंट नहीं होगा, ये जीरो काउंट नहीं होगा, तो सिग्निफिकेंट नंबर टू। तो लिस्ट सिग्निफिकेंट नंबर वाला वैल्यू क्या है, टू सिग्निफिकेंट है। तो जो आंसर आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद उसमें ओनली इतना लेंगे क्योंकि इसमें टू सिग्निफिकेंट नंबर। थ्री सिक्स जीरो में थ्री सिग्निफिकेंट है, नहीं समझ लेना, थ्री सिक्स जीरो में जीरो काम का नहीं है, ओनली थ्री और सिक्स काम का, मतलब टू सिग्निफिकेंट नंबर। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन। ये मल्टीप्लीकेशन का एग्जाम्पल है और ये डिवीजन का एग्जाम्पल है। तो मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन के एग्जाम्पल में हम इस तरह से सिग्निफिकेंट नंबर काउंट कर सकते हैं। ओके, तो मेरे ख्याल से आपको सिग्निफिकेंट नंबर बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और ये आपको समझना भी बहुत जरूरी है। अच्छा, आपको मैं बार-बार याद दिला रहा हूं कि हमारा ये जितना भी टॉपिक हम आपको पढ़ा रहे हैं उसका आपको रिटर्न नोट्स भी अवेलेबल है, लेकिन कहाँ अवेलेबल है, वो अवेलेबल है हमारे application पर। हमारे application का नाम है origin द लर्नर्स हब। तो आप हमारे application में जाइए, जहां पर आपको फ्री नोट्स मिलेगा। ऐसा नहीं कि उसको मैं बार-बार याद दिला रहा हूं तो कोई फी लगता होगा उसके लिए, ऐसा पर्पस नहीं है, वहां फ्री में अवेलेबल है वो। ओके, बस आप स्टडी मटेरियल सेक्शन में जाएंगे और फ्री नोट्स दिया है तो आपको इलेवेंथ क्लास का, ट्वेल्थ क्लास का सब हमारा इंग्लिश मीडियम में पूरा का पूरा हमारा नोट्स बहुत अच्छे से बोर्ड एग्जाम के पैटर्न पर लिखा गया है। आप उसको पढ़ के हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मार्क्स ला सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा टॉपिक है, अब जब, अब जो हम पढ़ने वाले हैं वो है एरर। एरर को मैं यदि आपको कहूं तो ये एक ऐसा टॉपिक है जिसके बिना किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम का क्वेश्चन बनता नहीं है। यदि कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम का सिलेबस हो और उसमें मेजरमेंट में एरर से रिलेटेड क्वेश्चन ना आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। हर एग्जाम में एरर से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, तो एरर को आपको बहुत ध्यान से समझना है, एरर्स को आपको बहुत ध्यान से समझना है। तो यहाँ पर देखो errors in measurement. Errors in measurement, हम जब मेजरमेंट करते हैं तो उसमें किस किस तरह का एरर्स हो सकता है। तो एरर्स का मतलब क्या होता है, यहाँ पर मैंने एक बढ़िया डेफिनेशन लिख दिया है। देखो ये डेफिनेशन को मैं एक बार रीड करता हूँ। The difference in the true value, the difference in the true value and the measured value of the quantity is called error of measurement. कई बार स्टूडेंट मुझसे पूछते हैं सर व्हाट इज एरर, हमको लिखते नहीं बनता एग्जाम में कि एरर क्या है। तो भाई मैंने बढ़िया डेफिनेशन यहाँ पर लिख दिया है। एरर क्या बोलता है, एरर का कहना है कि जो ट्रू वैल्यू होता है और जो उसका मेजर्ड वैल्यू होता है। फॉर एग्जाम्पल कि सपोज हमारे पास ट्रू वैल्यू 20 सेंटीमीटर है, 20 सेंटीमीटर ट्रू वैल्यू है, और भाई मैंने उसका मेजरमेंट किया और मेजरमेंट में कुछ मिस्टेक के कारण उसको 19.9 मैंने मेजरमेंट कर लिया, तो इसका ट्रू वैल्यू था ये और मैं मेजरमेंट ये कर लिया, तो इसका हम एरर निकालेंगे तो 0.1 मीटर क्या हो जाएगा, उसका एरर हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बोला है, the difference in the true value, true value के साथ जो मेजर्ड वैल्यू होता है, ट्रू वैल्यू के साथ में जो मेजर्ड वैल्यू होता है, इसका जो डिफरेंस होता है, यही डिफरेंस क्या कहलाता है, एरर्स कहलाता है। ये इसका एरर हो जाएगा इस तरह से, ये इसका मतलब होता है। अब सवाल ये उठता है कि एरर होता क्यों है, तो हमको थोड़ा सा थ्योरेटिकल पोर्शन डिस्कस करना है, हालांकि ये सब एग्जाम में नहीं पूछे जाते, और इसको थ्योरेटिकल पोर्शन आप रीडिंग कर लेना। सबसे इंपॉर्टेंट है कॉम्बिनेशन ऑफ एरर, मतलब जो एरर होता है उसको हम कंबाइन कैसे करते हैं, उसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं, तो वो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हम डिस्कस कर लें कि भी एरर किस किस रीजन से होता है, किस किस वजह से एरर हो सकता है, ये हम एक बार देख लेते हैं। तो देखो एरर होने के कितने रीजन हो सकते हैं, वैसे तो बहुत से रीजन है, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट रीजन पर मैं डिस्कस कर रहा हूँ। First is instrumental error. Instrumental error का मतलब क्या है कि भाई सपोज मेरे पास जो डिवाइस है वही फॉल्टी है, उसमें प्रॉब्लम है, उसमें मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, वो ठीक से बना नहीं है, यदि उसके मीटर सेंटीमीटर के लाइनिंग या जो भी है उसमें वो परफेक्ट नहीं है तो एरर होगा, स्वाभाविक रूप से होगा। तो फर्स्ट इज इंस्ट्रूमेंटल, मतलब मेरा डिवाइस ही डिफेक्टिव है तो एरर हो सकता है। Second is zero error. Zero error क्या होता है कि हमारे इंस्ट्रूमेंट में एडजस्टमेंट करने के लिए, जीरो एडजस्टमेंट करने के लिए कुछ सिस्टम दिया रहता है। जैसे सपोज हम गैल्वानोमीटर यूज कर रहे हैं, अब गैल्वानोमीटर यूज कर रहे हैं, इसके नीडल को जीरो में होना चाहिए यहाँ पर, लेकिन जब हम उसको यूज करना शुरू किए तो उसका गैल्वानोमीटर का ये थोड़ा सा लेफ्ट साइड में खिसका हुआ है, तो ये जीरो एरर हो गया। वर्नियर कैलिपर्स में, स्क्रू गेज में, सब में जीरो एरर हो सकता है। तो जीरो एरर होने के कारण भी हमारा एरर हो सकता है। यहाँ पर इसको एडजस्टमेंट करने का एक छोटा सा सिस्टम दिया रहता है, वहाँ पर स्क्रू ड्राइवर लेकर उसको आप धीरे से खिसकाओगे तो ये नीडल वापस अपने पोजीशन पे आ जाता है। तो इसका नॉलेज होना चाहिए टीचर को या फिर लैब में जो यूज़ कर रहा है उसको नॉलेज होना चाहिए कि भाई चलो एरर को हम एडजस्टमेंट कर लें। तो यहाँ पर एरर हो सकता है किसके कारण, जीरो एरर हो सकता है। जीरो एरर के बाद हम देखें क्या है, लिस्ट काउंट एरर हो सकता है कि कभी-कभी क्या होता है हमको लिस्ट काउंट मतलब इससे मिनिमम कितना वैल्यू हम मेजरमेंट कर सकते हैं, जो मिनिमम वैल्यू हम मेजर कर सकते हैं, the minimum value which is measured by any instruments is called least count.
किसी भी डिवाइस से जो मिनिमम वैल्यू हम कैलकुलेट कर सकते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, लिस्ट काउंट कहते हैं, वो लिस्ट काउंट होता है, ठीक है। तो लिस्ट काउंट का भी एरर हो जाता है। इसके बाद ये बहुत इंपॉर्टेंट है पर्सनल एरर। अरे भैया काम करने वाला है यदि ठीक से ना जानता हो, मान लो पर्सनल एरर का मतलब क्या हो सकता है, इसको यूजर एरर भी कह सकते हैं कि मान लो मेरे को किसी डिवाइस को यूज़ करना है और मुझे ठीक से आता नहीं, मुझे ठीक से रीडिंग लेना नहीं आता, मैं ढंग से सीखा नहीं हूँ उसको, तो मैं एरर स्वाभाविक रूप से कर सकता हूँ। तो एरर के बहुत से टाइप्स हैं, कुछ कॉमन एरर मैं आपके साथ में डिस्कस किया और बाकी इनका अलग से थ्योरेटिकल नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, ये तो कॉमन सेंस की बात है। ओके, चलो तो अब हम पढ़ते हैं कि एरर को हम एडजस्टमेंट किस तरह से करते हैं। देखो तो एरर एडजस्टमेंट का हमारे पास क्या क्या तरीका हो सकता है। सबसे पहले कॉम्बिनेशन ऑफ एरर में हम पढ़ेंगे error in addition. Error in addition का मतलब क्या होगा, देखो जैसे सपोज हमने कुछ एक एक एग्जांपल दूं, उसके बाद आप इसको समझ पाओगे। एडिशन में जो एरर का कैलकुलेशन हम करेंगे, देखो किस तरह से करेंगे। जैसे हमको टू वैल्यूज का एडिशन करना है, तो सपोज हम किसी लेंथ को मेजरमेंट कर रहे हैं, तो लेंथ को मेजरमेंट करेंगे तो हमने two times, three times, four times में हमने उसको मेजरमेंट किया, तो ऐसा करेंगे तो हमको हर बार एरर हो गया। सपोज एक मेजरमेंट करने में कुछ एरर कर लिया, फिर मैं सेकंड मेजरमेंट करने में कुछ एरर कर लिया, फिर थर्ड मेजरमेंट करने में कुछ एरर कर लिया। इस प्रकार से सपोज एक लाइन को मुझे मेजरमेंट करना है और यहाँ पर इसको मेजरमेंट करने में, फिर इतना मेजरमेंट करने में, फिर ये मेजरमेंट करने में, मैंने बार बार मैं मेजरमेंट करने में एरर कर रहा हूँ। और जब मैं इसका टोटल मेजरमेंट निकालूंगा तो टोटल मेजरमेंट निकालूंगा तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, एडिशन करना पड़ेगा एरर को। तो एरर को हम ऐड किस तरह से करते हैं ये हम यहाँ पर देखेंगे। देखो कैलकुलेशन में, तो उसके बाद मैं हर एड, हर क्वेश्चन के बाद आपको एक न्यूमेरिकल्स भी कराऊंगा इसका, तभी वो समझ में आएगा अच्छे से। चलिए तो यहाँ पर हम देखें कि सपोज, सपोज प्योर वैल्यू है z equal to A plus B, ये प्योर वैल्यू है। अब हमने एरर कर लिया z plus minus del z equal to हो जाएगा a plus minus del a, मतलब हमने a के मेजरमेंट में डेल ए, a के मेजरमेंट में हमने डेल ए एरर कर लिया। इसके बाद हम देखो प्लस b के मेजरमेंट में प्ली प्लस माइनस डेल बी का हमने एरर इसमें कर लिया। दैट इक्वल, आगे इसको हम सॉल्व करें, that implies z plus minus del z equal to क्या होगा, ये a और b को एक साथ हम कर लें तो a प्लस बी हो जाएगा, a प्लस बी ब्रैकेट के बाहर यदि हम प्लस माइनस ले लें तो अंदर हो जाएगा यहाँ पर del A plus del B, ये होगा। अब यहाँ से देखो कि दोनों साइड से आप देखो कि ये जो वैल्यू है ए बी, ये क्या है, z के इक्वल है, तो ये z z के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा और देयरफॉर यहाँ पर जो डेल z होगा उसका वैल्यू हो जाएगा del A plus del B. इस तरह से ये कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि हम दोनों एरर को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। जब हमको ऐड करना होगा हम दोनों एरर को ऐड कर लेंगे, ये मैक्सिमम एरर भी कहलाएगा। तो एरर को हमेशा क्या करना है, हमको ऐड करना है, ठीक है, मैक्सिमम एरर इस प्रकार से।
तो ऐसा हम इसका एडिशन करेंगे। चलो हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देख लें, तो एग्जाम्पल से हमको ये बात क्लियर हो जाएगा। देखो एग्जाम्पल से हमको पूरा क्लियर हो जाएगा क्वेश्चन कैसे बनेगा। The measurement of two bodies, suppose अपने पास टू बॉडीज है, उसका मेजरमेंट, उसका मास, उसको हमने मास मेजरमेंट किया एम वन, तो 23.6 प्लस माइनस 0.5 के जी, और दूसरा जो मास है एम टू, उसको 17.6 प्लस माइनस 0.4 के जी, इसको हमने रीडिंग लिया। अब हमको निकालना है find the sum of the measure of the bodies, कि इस बॉडी का क्या होगा टोटल वैल्यू। तो सीधा सीधा हम क्या निकाल लेंगे यहाँ पर कि टोटल जो सम होगा, मतलब मास इक्वल टू सीधा हो जाएगा M one plus M two, that equal इसका वैल्यू हम पुट करें तो 17.6 that equal ये होगा 17.6 प्लस माइनस 0.4 ये होगा, और प्लस इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, अच्छा उसका वैल्यू एम वन का पहले लिखना था, चलो कोई बात नहीं, एम वन का वैल्यू वो है 23.6 प्लस माइनस 0.5 प्लस एम टू का वैल्यू क्या होगा 17.6 प्लस माइनस 0.4। अब देखो ये अपने प्योर वैल्यू के साथ में प्योर वैल्यू ऐड होगा, मतलब ये इसके साथ में ऐड होगा और एरर एरर के साथ में ऐड होगा। बहुत आसान है ये, ये वाला एडिशन का जो प्रॉब्लम होता है बहुत आसान होता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों को ऐड करेंगे तो थर्ड ट्वेंटी थ्री पॉइंट सिक्स और seventeen point six, point six point fifty twelve हो जाएगा, और इधर एलसीएम सात तीन दस एक ग्यारह, ये हो जाएगा 41.2, ये हो गया 41.2 और प्लस यहाँ पर जो इसका वैल्यू आएगा 0.9 प्लस माइनस हम कहें तो दोनों को ऐड करेंगे तो 0.9, ये इसका एरर हो जाएगा, ये इसका प्योर वैल्यू होगा, ये इसका एरर हो जाएगा। तो एडिशन का जो प्रॉब्लम है बहुत आसान होता है। जनरली एडिशन सब्ट्रैक्शन के क्वेश्चन नहीं आते, क्वेश्चन मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का आता है, जो आगे हम पढ़ेंगे। Okay, now next, next topic is error in difference. अब डिफरेंस में यदि हम एरर निकालें तो किस तरह से कैलकुलेट करेंगे, देखो suppose we have pure value is A minus B, A minus B. Suppose हमको क्या करना है, दोनों वैल्यू में ए और बी में हमको डिफरेंस फाइंड करना है। डिफरेंस फाइंड करना है तो यहाँ पर हम इसको वैल्यू को अपन पुटअप करें तो therefore Z plus minus del Z equal to A हो जाएगा A plus minus del A और minus B plus minus del B होगा। उसी तरह से इसको हम सिंप्लीफाई करें, that implies Z plus minus del Z equal to A और बी को एक साथ लिख लें हम तो ए माइनस बी होगा और ये हो जाएगा प्लस माइनस यहाँ del A minus del B, तो ये हो जाएगा del A minus del B. इस तरह से del A minus del B होगा। बट यहाँ पर देखो कि एरर कभी भी सब्सट्रैक्ट नहीं होते, एरर को हमेशा, एरर को हमेशा ऐड किया जाता है क्योंकि मैक्सिमम एरर होता है। तो यहाँ पर जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे तो प्लस माइनस होगा, ये हो जाएगा डेल ए प्लस माइनस भी यहाँ पर आप लिख सकते हो, लेकिन हम मैक्सिमम एरर में ऑलवेज प्लस लेंगे। अभी न्यूमेरिकल्स में कराऊंगा तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कैसे लेते हैं। तो यहाँ पर जेड, जेड के साथ में ये जेड है, इसके साथ कैंसिल आउट हो जाएगा, तो therefore del Z equal to यहाँ पर भी del A plus del B ही होगा और यह मैक्सिमम एरर होता है, ये मैक्सिमम एरर होता है। तो यहाँ पर भी क्या किया जाएगा, इसके वैल्यू को ऐड किया जाएगा। तो सब्सट्रैक्शन के भी केस में हम एरर को माइनस नहीं करेंगे, एरर को हम प्लस ही करेंगे। देखो ये एग्जाम्पल, इस एग्जाम्पल से मैं आपको बहुत अच्छे से इस बात को क्लियर कर दूंगा। ये बहुत बेस्ट एग्जाम्पल है, NCERT का प्रॉब्लम है। देखो, the temperature of two bodies measured by a thermometer are T one twenty degree Celsius plus minus zero point five degree Celsius and T two equal to this. Calculate the temperature difference and the error therein. ये अच्छा क्वेश्चन है, ये NCERT का प्रॉब्लम है और बहुत बेस्ट क्वेश्चन है, ध्यान समझना, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट इसमें मिस्टेक करते हैं, मेरे को मालूम है, इसीलिए मैंने इस एग्जाम्पल को लिया है। तो यहाँ पर जो टेम्परेचर डिफरेंस होगा, मतलब डेल टी इक्वल टू हमने, हम लेंगे इसको T two minus T one, बाद का टेम्परेचर ज़्यादा है और पहले का टेम्परेचर अपने पास कम है, ये 50 डिग्री है 20 डिग्री, इसके वैल्यू हम पुटअप कर दें, दैट इक्वल टी टू का वैल्यू कितना होगा, टी टू का value 50 degree Celsius plus minus 0.5 degree Celsius ये होगा, और माइनस टी वन का वैल्यू, तो टी वन का value 20 degree Celsius plus minus 0.5, 0.5 degree Celsius ये होगा। अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना, वो ये है कि ये 50 डिग्री सेल्सियस 20 डिग्री सेल्सियस के साथ सब्सट्रैक्ट होगा, इसके साथ माइनस होगा, और नेक्स्ट लाइन में हमारा आंसर हो जाएगा 50 माइनस 20 that means 30 degree Celsius, लेकिन प्लस माइनस यहाँ पर जो एरर होगा ये दोनों माइनस नहीं होंगे, 0.5 और ये 0.5, मैं भी आपको कॉन्सेप्ट पर बताया कि ये दोनों ऐड होंगे, दोनों एरर ऐड होंगे। इस प्रकार से यहाँ पर देखो 0.5 0.5 ऐड होके हो जाएगा 1.0 डिग्री सेल्सियस। तो ये यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एरर ए होगा, जबकि मैंने देखा है कि बहुत से स्टूडेंट जब इस क्वेश्चन को कॉम्पिटिटिव में पूछा गया है और उसमें एरर पूछा है तो जीरो एरर लिख देते हैं। कैसे लिख देते हैं, ये डिफरेंस है करके 0.5 में 0.5 को माइनस कर देते हैं, तो 0.5 0.5 के साथ माइनस होकर जीरो हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा, एडिशन होगा, ये दोनों ऐड होंगे, ये तो सब्सट्रैक्ट होगा, ये इसके साथ में सब्सट्रैक्ट होगा, बट एरर क्या होगा, ऐड होगा। तो यहाँ पर 1.0 डिग्री सेल्सियस का इसमें एरर आएगा। क्लियर? तो ये इसका फाइनल आंसर है, ये इसको ध्यान रखना। इसीलिए मैंने इस एग्जाम्पल को स्पेशली लिया ताकि आपको वो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि एरर को सब्सट्रैक्शन में भी हमको माइनस नहीं करना है, एरर को प्लस ही करना, दैट इज मैक्सिमम एरर। वो तो एरर माइनस हो गया तो फिर जीरो हो जाएगा वो, तो फिर हम जो एरर किए थे वो खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं होता। चलिए नेक्स्ट है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब आप हमको बताएं एरर इन प्रोडक्ट, कि प्रोडक्ट में एरर किस तरह से होता है। प्रोडक्ट, डिवीजन और पावर, ये एरर के जो थ्री टाइप्स हैं ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन हमेशा आता है। चलिए तो यहाँ पर हम देखें कि किस तरह से एरर को हम कैलकुलेट करते हैं प्रोडक्ट में। तो सपोज z इक्वल टू अपने पास a इंटू बी है, ये कैसे काम आएगा, एक एग्जांपल आपको दे दूं मैं, ये इस तरह से काम आएगा। सपोज अपने पास कोई रेक्टेंगल है, अब रेक्टेंगल का हमने लेंथ मेजरमेंट किया और इसका विड्थ मेजरमेंट किया। तो सपोज किसी रेक्टेंगल का या किसी स्क्वायर का हमने लेंथ और विड्थ कैलकुलेट किया। लेंथ और विड्थ कैलकुलेट करने पर जब इसका एरिया निकालेंगे तो एरिया इक्वल टू क्या हो जाएगा, लेंथ इंटू विड्थ होगा, area equal to length into width होगा। तो यहाँ पर जब एरर हम निकालेंगे तो मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में निकालेंगे, क्योंकि भाई यहाँ पर एरर को हम ऐड तो कर नहीं सकते क्योंकि एरिया लेंथ इंटू विड्थ होता है। वैसे यदि हम वॉल्यूम निकालें, सपोज हमने वॉल्यूम निकाला किसी क्यूब का, क्यूबाइड का, तो वहाँ लेंथ निकालेंगे, विड्थ निकालेंगे, हाइट निकालेंगे, तो वॉल्यूम निकालेंगे तो length into width into height होगा, मतलब सबका आपस में मल्टीप्लिकेशन होगा। इस प्रकार से यहाँ पर हमको ये समझना है कि जब हमको मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में एरर एडजस्ट करना होता है या कंबाइन करना होता है तो कैसे करते हैं। क्लियर, एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया होगा कि क्या करते हैं। तो z equal to A into B ये प्योर वैल्यू है, इसको सपोज मैंने रिलेशन नंबर फर्स्ट दे दिया। Therefore z plus minus del z, plus minus del z equal to A के जगह में लिख सकते हैं a plus minus del A, ये में हमने मल्टी कर लिया, और इनटू होगा b plus minus del B, ये हो जाएगा। दैट इंप्लाइज आगे इसको सॉल्व किया जाए तो ये हो जाएगा z plus minus del z equal, अब आगे मल्टीप्लाई करो तो a का दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा a इंटू बी, फिर a का इसके साथ मल्टीप्लाई होगा या इसका मैं पहले इसके साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो प्लस माइनस ये हो जाएगा del A into B, del A into B होगा तो a का मल्टीप्लाई कर लिया इसके साथ, फिर इसके साथ इसका मल्टीप्लाई कर लिया। अब हम एक बार ऐसा करो तो ज़्यादा आसान है, a का दोनों के साथ करो तो a ये, इसके बाद इसके साथ करो तो plus minus A into del B, अब इसका इसके साथ करो तो plus minus del A into B plus minus del A into del B, ये होगा। अब इस रिलेशन को आप ध्यान से समझना, इस रिलेशन में आप देखो कि ये जो del A into del B value है यह स्मॉल वैल्यू हो गया, ये नेग्लिजिबल होगा, क्योंकि एरर क्या होता है, बहुत स्मॉल वैल्यू होता है।
एरर आप बड़ा नहीं कर सकते, बड़ा एरर करने से एरर थोड़ी हो तो पूरा मिस्टेक है वो, फिर आपको करना ही नहीं आता। एरर मतलब रियल वैल्यू से बहुत छोटा होना चाहिए एरर, तब तो एरर कहलाएगा वो। तो डेल ए और डेल बी बहुत छोटे वैल्यू होते हैं, स्मॉल वैल्यू होते हैं, और जब two small values if they are less than one then product of two less than one values are after multiplication they are very less, वो और बहुत छोटा हो जाता है। जैसे one upon two into one upon two one upon four हो जाएगा। तो ये दोनों वैल्यू क्या होता है, बहुत छोटा हो जाता है, स्मॉल हो जाता है, उसको हम नेग्लिजिबल मान सकते हैं। और ये जेड है, ये जेड ए बी के साथ कैंसिल हो जाएगा क्योंकि जेड ए बी के इक्वल है। तो देयरफॉर यहाँ पर देखो, देयरफॉर डेल जेड का जो वैल्यू मिलेगा वो हमको क्या मिल जाएगा, इसको मैं पहले लिख लेता हूँ, इसको मैं पहले लिख लेता हूँ। तो del A into B plus minus A into del B, ठीक है, आगे पीछे लिखने से चलेगा ये। अब हम क्या करते हैं, पूरे रिलेशन में जेड डिवाइड कर देते हैं, पूरे रिलेशन में जेड डिवाइड कर दें तो del Z upon Z equal to, यहाँ भी जेड डिवाइड करेंगे तो डेल ए इंटू बी और जेड का वैल्यू ए बी है, तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, ए बी प्लस माइनस ये हो जाएगा A into del B upon A into B, ये होगा। यहाँ पर देखो आगे हम इसको सॉल्व करें तो दैट इंप्लाइज यहाँ से क्या मिलेगा, del Z upon Z, del Z upon Z equal, अब यहाँ देखो ये दोनों कैंसिल आउट होगा, कौन किसके साथ कैंसिल आउट होगा, यहाँ पर बी बी के साथ कैंसिल आउट होगा, यहाँ पर ए ए के साथ होगा, तो डेल ए अपान ए, तो ये हो जाएगा del A upon A, del A upon A, और मैक्सिमम एरर निकालना है तो प्लस ही लिखेंगे, माइनस को हम छोड़ देंगे, तो प्लस ये हो जाएगा डेल बी अपान बी। इस फार्मूला को हम मल्टीप्लीकेशन के लिए यूज करेंगे। तो ये जो हम फार्मूला आपको बता रहे हैं ये फार्मूला मल्टीप्लीकेशन के लिए यूज किया जाएगा, ये वाला फार्मूला। अभी मैं आपको सबका एग्जाम्पल बता रहा हूँ। एक्चुअल में मुझे मालूम है कि एरर पढ़ाते समय यदि किसी स्टूडेंट को सिर्फ इतना समझा दिया जाए तो उसको तो पता ही नहीं चलता कि सर ये फार्मूला हम कहाँ यूज़ करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे। इसीलिए हर कॉन्सेप्ट के बाद एक न्यूमेरिकल जरूरी है ताकि हम उसको आप हम आपको उसका एप्लीकेशन समझा सकें, ठीक है। तो इस तरह से del Z upon Z equal to del A upon A plus del B upon B formula use करके हम करेंगे। चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम। ये हमारा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है। जनरली जो भी एग्जाम्पल मैं आपको लेके आ रहा हूँ वो किसी न किसी एग्जाम में पूछा हुआ है, ताकि वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको करा सकूं। बाद में न्यूमेरिकल्स के क्लास में हम अलग से न्यूमेरिकल्स कराएंगे। In percentage error in measurement of length, width and height of a rectangular wooden block are 2%, 3% and 5%. Find the percentage error in the volume, volume of block. अभी मैं आपको बताया एग्जाम्पल, आपको एक्सप्लेन करते समय बताया कि सपोज अपने को वॉल्यूम कैलकुलेट करना हो तो वॉल्यूम को हम किस तरह से कैलकुलेट करेंगे। देखो उस तरह का क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आया। अब यहाँ पर देखो कि हम देखें कि हमारे पास जो रेक्टेंगुलर रेक्टेंगल ये है क्या बोलते हैं वुडन ब्लॉक है, तो वुडन ब्लॉक का लेंथ विड्थ हाइट तीनों है, तो वॉल्यूम कैसे निकलेगा उसका, तो सॉल्यूशन क्या होगा इसका, इसके सॉल्यूशन में देखो volume L equal to length into width into height, length into width into height ऐसा होगा। देयरफॉर अब इसको हम एरर के फॉर्म में यदि लिखें, बहुत आसान होता है, बहुत ही आसान, एक बार टेक्निक आपको समझना है। अब यदि हमको इसको एरर के फॉर्म में लिखना है तो एरर के फॉर्म में हम कैसे लिखेंगे, ये होगा del V upon V equal to L को लिख सकते हैं हम del L upon L plus ये लिख सकते हैं डेल बी अपान बी और प्लस एच को लिख सकते हैं हम डेल एच अपान एच, ये होगा। अब इसमें हमको एरर कैलकुलेट करना है टोटल, तो सीधा परसेंट को अपन लिख देते हैं, del L upon L two percent length में एरर है, ये हो गया टू परसेंट प्लस विड्थ में एरर है थ्री परसेंट, ये हो गया थ्री परसेंट और प्लस हाइट में एरर है फाइव परसेंट। तो हमने लेंथ में टू परसेंट एरर किया, विड्थ में थ्री परसेंट किया, हाइट में फाइव परसेंट किया, तीनों को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा ये ten percent. Ten percent is final answer. बहुत आसान है ये देखो, इस प्रकार से हम इसका एरर निकालेंगे क्या टेन परसेंट। ओके क्लियर, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। इस तरह से ये हम निकाल सकते हैं किसमें एरर, मल्टीप्लीकेशन में एरर निकाल सकते हैं। ओके, अब हम यहाँ पर निकालते हैं डिवीजन में एरर किस तरह से होता है। देखो अब ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एरर इन डिवीजन। डिवीजन में एरर के लिए हम डिवीजन वाला फार्मूला ले लेंगे, z equal to A upon B के फॉर्म में है, देयरफॉर ये हो जाएगा z plus minus del z equal to ये होगा a plus minus del A और अपान में होगा b plus minus del B। चलिए अब हम इसको सिंप्लीफाई करें, दैट इंप्लाइज सिंप्लीफाई करेंगे इसको तो z plus minus del z equal, ये न्यूमरेटर से हम a कॉमन कर लेते हैं, a कॉमन कर लेंगे तो one plus minus del A upon A होगा ये, क्योंकि जिसको हम कॉमन करेंगे उसका दोनों में डिवाइड होगा। जब भी किसी नंबर को हम कॉमन करते हैं तो अंदर के पूरे नंबर्स में उसके डिवीजन होते हैं। और नीचे से हम b को कॉमन कर ले डिनोमिनेटर से तो ये हो जाएगा one plus minus del B upon B, ये होगा। दैट इंप्लाइज अब आगे इसको सॉल्व करें तो z plus minus del z equal to ये हो जाएगा a upon B, a upon B into इसका पावर वन है, इसको ऊपर ले जाएं तो one plus minus del A upon A और इसका पावर ऊपर जाके one plus minus del B upon B, ये पावर क्या हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा। इस तरह से इस कंडीशन में हम पहुंच जाएंगे। अब हम क्या करते हैं, पूरे रिलेशन में हम पूरे रिलेशन में एक बार इसमें बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई कर देता हूं। बाइनोमियल थ्योरम मैंने आपको बताया हुआ है, देखो एक बार फिर आपको मैं याद दिला दूं।
कि हमारे चैनल में आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का प्लेलिस्ट मिलेगा और आप इलेवेंथ क्लास के सभी स्टूडेंट्स को मेरा सजेशन है कि आप physics पढ़ने से पहले, ये हमारा अभी स्टार्टिंग का चैप्टर है, बेसिक मैथमेटिकल टूल्स को आप बहुत अच्छे से रिवाइज कर लो, जो हमारे प्लेलिस्ट में बहुत अच्छे से हमने वीडियो बनाया हुआ है उसको आप देख लो उसको, जिसमें आपको algebra, trigonometry, calculus, vector algebra और ज्योमेट्री बार बार याद दिलाते रहता हूँ इसको मैं, ये जरूर कर लो। ये physics समझने का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही है कि आपका बेसिक मैथमेटिकल टूल्स स्ट्रांग रहे। तो ये सब मैंने वहाँ पर पढ़ाया है। तो बाइनोमियल थ्योरम यूज करेंगे तो ये क्या होता है, सामने आके मल्टीप्लाई हो जाता है। इस तरह से आगे जब हम इसको सिंप्लीफाई करें तो दैट इंप्लाइज ये हो जाएगा z plus minus del z equal a upon b, ये है one plus minus del a upon a और सेकेंड ब्रैकेट में ये हो जाएगा वन सामने मल्टीप्लाई होगा तो minus plus del b upon b होगा ये। अब हम क्या करते हैं, पूरे रिलेशन में, पूरे रिलेशन में हम z डिवाइड कर देते हैं। दैट इंप्लाइज यदि पूरे रिलेशन में z डिवाइड कर दें तो यहाँ पर z z के साथ डिवाइड होकर वन हो जाएगा और ये हो जाएगा plus minus del z upon z equal, यहाँ पर डेल डिवाइड डिवाइड होगा z तो a अपान बी z के इक्वल है। देखो a अपान बी z के इक्वल है तो ये अपान बी कैंसिल आउट हो जाएगा और अंदर हमको मिलेगा one plus minus del a upon a और ये one minus plus del b upon b ये मिलेगा। दैट इंप्लाइज अब देखो ये one plus minus del z upon z, अब इसको अंदर मल्टीप्लाई करें वन का तो वन का दोनों के साथ मल्टीप्लाई होकर वन माइनस प्लस को प्लस माइनस भी लिख सकते हैं, plus minus del b upon b, और जब इसका मल्टीप्लाई होगा तो प्लस माइनस ये हो जाएगा डेल ए अपान ए और प्लस माइनस ये del a into del b upon a b. अब इस स्टेप को आप ध्यान से समझना, इस स्टेप में आप देखो कि ये नेग्लिजिबल क्वांटिटी है तो इसको हम छोड़ देंगे, ये नेग्लिजिबल क्वांटिटी है उसको हम नेग्लेक्ट कर देंगे, नेग्लिजिबल मान लेंगे, ठीक है। और इसके बाद फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये वन है, ये वन के साथ में कैंसिल आउट हो जाएगा, वन वन के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा और आगे जो हमको इसका वैल्यू मिलेगा वो क्या मिलेगा, therefore del z upon z equal to, इसको मैं पहले लिख लेता हूँ तो ये हो जाएगा डेल ए अपान ए और प्लस मैक्सिमम लेंगे तो माइनस को छोड़ देंगे, डेल बी अपान बी। यहाँ पर एक खास बात आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर भी फार्मूला वैसे ही आता है जैसे मल्टीप्लिकेशन में आता है। ये आपने पीछे देखा है कि ये फार्मूला मल्टीप्लिकेशन का फार्मूला भी यही था, Del Z upon Z equal to del A upon A plus del B upon B, और डिवीजन का भी फार्मूला यही है। तो मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में फार्मूला एक जैसा आता है दोनों में, इसलिए इसके जो क्वेश्चन हैं एक जैसे बनते हैं। तो इस फॉर्म में हमारा कोई क्वेश्चन रहे तो उसका एरर इस तरह से कैलकुलेट किया जाएगा। ये होता है डिवीजन में। चलिए इस पर एक एग्जाम्पल देख लें। ओवरऑल आपको एग्जाम्पल से ही सब चीज़ अच्छे से क्लियर होगा। देखो यहाँ पर हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, ये एग्जाम्पल को थोड़ा ध्यान से आप समझो। एग्जाम्पल के स्टेटमेंट रीड करता हूं मैं, क्या कहता है, the error combined committed in the measurement of potential across a conductor and the current through it is 5% and 2% respectively. मतलब पोटेंशियल और उसका जो करंट है, अमाउंट ऑफ करंट, इसमें 5 और 2% का एरर हो रहा है। What will be the percentage error, what will be the percentage error in the calculation of resistance of the conductor. तो कंडक्टर के रेजिस्टेंस में कितना एरर होगा ये हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है। चलिए देखें इसका सॉल्यूशन हम देखें तो कैसे सॉल्व है। सबसे पहले हमको देखना पड़ेगा कि आई, वी और आर में क्या रिलेशन है। तो आपने टेंथ क्लास में ओम्स लॉ पढ़ा होगा और ओम्स लॉ में आपने पढ़ा है कि V equal to क्या होता है, I into R, where V is potential, I is current and R is resistance. Therefore चूंकि हमको यहाँ पर क्या करना है, रेजिस्टेंस में एरर फाइंड करना है, तो इसको हम रेजिस्टेंस के लिए सॉल्व कर लेते हैं। तो R equal to क्या हो जाएगा, V upon I। देखो फार्मूला डिवीजन फॉर्म में आ गया, फार्मूला डिवीजन फॉर्म में आ गया V upon I के, जैसे V upon V था, इसको एरर के लिए हम सॉल्व कर लें तो एरर के लिए सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, therefore del R upon R equal to ये हो जाएगा del V upon V plus del I upon I. मैं आप लोग को बार बार बता रहा हूं, कुछ नहीं रखा है सब क्वेश्चन में। That equal potential में कितना दिया हुआ है, पोटेंशियल में 5% का एरर दिया हुआ है, ये 5% हो गया, और प्लस करंट में दिया हुआ है 2%, ये 2% हो गया, that equal 7% is answer. तो बहुत आसान है और इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बस समझना है आपको। देखो कोई भी चीज़ जब तक समझे ना रहें तो बहुत डिफिकल्ट लगता है। यही क्वेश्चन यदि किसी का कॉन्सेप्ट क्लियर ना हो तो उसके लिए बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन देखो है क्या इसमें, इस लेवल के क्वेश्चन NEET में पूछे जाते हैं, इस तरह के क्वेश्चन NEET में पूछे जाते हैं। तो IIT तो नहीं कह सकते, NEET में पूछा जाता है, एनडीए में पूछा जाता है, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हो गया डिवीजन। अब एरर का जो हमारा लास्ट कॉन्सेप्ट है जो हमको समझना है वो है एरर इन पावर। ये मैं समझता हूँ ये एक ऐसा फार्मूला है जो सब जगह अप्लाई होगा, इसमें मल्टीप्लिकेशन भी आएगा, डिवीजन भी आएगा, सब आएगा। और एरर इन पावर का क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है NEET में, तो बिल्कुल फिक्स है। जितने स्टूडेंट्स आप NEET का प्रिपरेशन कर रहे होंगे उनको मैं सजेस्ट कर दूं कि एरर इन पावर को बिल्कुल 100% तैयार कर लो, आपके पेपर में क्वेश्चन आ रहा है उसका। IIT में भी आता है लेकिन वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म में या कभी नहीं आता, लेकिन NEET में तो श्योरिटी है।
चले हम देखें कि पावर में हम कैसे कैलकुलेट करते हैं एरर। देखो तो z equal to हम सपोज कर लेते हैं a to the power n, ये पावर के फॉर्म में है। देयरफॉर विथ एरर क्या होगा, z plus minus del z equal to, इसको हम लिखेंगे a plus minus del a to the power n, ये ऐसा लिख लेंगे अपन। चलिए अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं। <clears throat> सिंप्लीफाई करेंगे that implies z plus minus del z equal, यहाँ से हम a कॉमन कर लेते हैं तो a पावर के साथ कॉमन होगा, a to the power n होगा, दोनों में a का डिवीजन होगा तो 1 प्लस माइनस ये हो जाएगा del a upon a to the power n। That implies आगे हम इसको सॉल्व करें तो z plus minus del z equal, अब यहाँ पर देखो बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे, अभी मैंने आपको बताया, तो बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करेंगे तो n सामने आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आगे हम इसको क्या लिख सकते हैं, that equal a to the power n और ये होगा 1 plus minus n into del a। ये बाइनोमियल थ्योरम का स्पेशल केस है, ये सब आपको जानना है तो मेरा बेसिक मैथमेटिकल टूल्स का वीडियो आप जरूर देखो, प्लेलिस्ट से जरूर देखो, सब चीज मैंने आपको एल्जेब्रा में इसको पढ़ाया है, द्विपद प्रमेय, बाइनोमियल थ्योरम, हिंदी में इसको द्विपद प्रमेय बोलते हैं। दैट इंप्लाइज, अब आगे देखो कि अब इसमें क्या करते हैं, हम z को डिवाइड कर देते हैं। Z डिवाइड करेंगे तो 1 प्लस माइनस ये हो जाएगा del z upon z, that equal z divide करेंगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि z का ही वैल्यू है, और अंदर बचेगा 1 plus minus n into del a upon a। अब आगे इसको देखो तो दोनों 1 दोनों साइड से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये वाला 1 इस 1 के साथ कैंसिल आउट हो जाएगा और ये हमको फाइनल इक्वेशन जो मिलेगा तो देयरफॉर, देयरफॉर ये हो जाएगा del z upon z equal to n into del a upon a। This is the final equation, ये फाइनल इक्वेशन होगा। और इसको यदि ब्रॉड सेंस में अपन लिखें, सपोज इस रिलेशन को हम बहुत ब्रॉड सेंस में लिखें तो यहाँ पर मैं नोट करके लिख रहा हूँ, ये तो हमने केवल एक वैल्यू के लिए कैलकुलेट किया है, किसके लिए, ओनली वन के लिए। लेकिन suppose we have two or more than two values and different different powers, यदि हमारे पास two or more than two values हैं, सबके पावर अलग अलग हैं और कुछ मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में है, कुछ डिवीजन के फॉर्म में है, तो हम उसको कैसे लिखेंगे। देखो suppose we have z equal to a to the power p, b to the power q और upon c to the power r, suppose इस फॉर्म में है। ये बहुत फेवरेट फार्मूला है और ये फार्मूला एक बार लर्न करने के बाद अभी इससे रिलेटेड मैं न्यूमेरिकल भी कराऊंगा, इसके जस्ट बाद पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें यदि हम लिखें एरर को तो किस फॉर्म में लिखेंगे, देखो del z upon z equal क्या होगा, जो ए का पावर p है वो सामने आ जाएगा p, और ये हो जाएगा डेल ए अपान ए।
उसके बाद आर का पावर, बी का पावर है वो सामने आ जाएगा तो हो जाएगा क्यू, और ये हो जाएगा डेल बी अपॉन बी। इसके बाद जो आर है वो सामने आएगा और इन टू यह हो जाएगा डेल सी अपॉन सी। यहाँ पर बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं, पूछते हैं सर कि सी डिनोमिनेटर में है तो ऊपर जाके माइनस हो जाएगा क्या? नहीं होगा, क्योंकि मैक्सिमम एरर है वो ऑलवेज प्लस होगा। Error never can be subtract, वो हमेशा ऐड होगा। तो ये यहाँ पर भी ऐड होगा, ध्यान रखना, यहाँ पर बहुत कंफ्यूजन रहता है मुझे मालूम है। तो ये उसका एरर का फार्मूला हो जाएगा और इस फॉर्म में हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा एरर का कैलकुलेशन मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में, पावर के फॉर्म में, सॉरी पावर के फॉर्म में। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं एक एग्जाम्पल आपको बताता हूँ और उस एग्जाम्पल से आपको फिर पूरा क्लियर समझ में आ जाएगा। ये है हमारा एक बेस्ट एग्जाम्पल, और इस एग्जाम्पल के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एग्जाम्पल क्या पता कितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ चुका है। ये एग्जाम्पल बहुत से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ चुका है। ये मैं हमेशा ये क्वेश्चन समझाता हूं ताकि इस अकेले क्वेश्चन से पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है। ब्रह्मास्त्र है, मतलब इसको यदि आपने समझ लिया तो आप इस तरह के सारे क्वेश्चन एक बार में कर सकते हैं। चलिए तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और एक बार रीडिंग करिए, फिर हम इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बोलता है a physical quantity x is given by x equal to a square b cube upon c root of d. If the percentage error of measurement in A, B, C and D are 4%, 2%, 3% and 1% respectively, then calculate the percentage error in X. Okay? तो बस इस फार्मूला को हमको एरर के फॉर्म में लिखना है। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के बाद हमारा एरर कंप्लीट हो जाएगा 100% क्लियर। चलिए तो हम इसको एरर के फॉर्म में लिख लें। तो कैसे लिखेंगे, इसका हम सॉल्यूशन लिखें। सिंस हमको क्वेश्चन में दिया हुआ है x equal to a square b cube upon c root of d, therefore इसको एरर के फॉर्म में लिखेंगे तो हम लिखेंगे इसको del x upon x। Del x upon x equal to power two है सामने आ जाएगा तो two into del A upon A plus यहाँ पावर थ्री है सामने आ जाएगा three del B upon B और प्लस यहाँ पर सी का पावर वन है तो कुछ भी नहीं होगा, ये हो जाएगा डेल सी अपान सी और प्लस इसका पावर वन अपान टू है तो वन अपान टू ये हो जाएगा डेल डी अपान डी। अब हमको कुछ नहीं करना है, सबका वैल्यू पुटअप करना है। देखो इसमें फोर परसेंट का एरर है तो two into four percent plus B में कितना परसेंट है टू परसेंट का, तो three into two percent plus C में एरर है थ्री परसेंट का, ये हो गया थ्री परसेंट और plus one upon two D में एरर है वन परसेंट का, ये हो गया वन परसेंट। ये that equal हम सॉल्व करें तो हो जाएगा eight percent प्लस ये सिक्स परसेंट और प्लस ये हो जाएगा थ्री परसेंट और प्लस ये हो जाएगा zero point five percent. One upon two मतलब जीरो पॉइंट फाइव। एड करो इसको, कितना हो जाएगा एट प्लस सिक्स ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, ठीक है। तो कितना हो जाएगा इसका वैल्यू फिफ्टीन पॉइंट सेवन। ओके, ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा सेवनटीन, एक मिनट sorry, eight plus six fourteen, fourteen sorry fourteen plus three seventeen, seventeen point five, ये हो जाएगा seventeen point five percent. This is the final answer. Okay, तो ये एरर हमारा कंप्लीट हो गया। तो इस तरह से आपने देखा कि हम अपने इस पहले chapter, second chapter sorry, units and measurement, बहुत छोटा चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा physics का बेस है। तो हमने अपने इस लेक्चर में आपको यूनिट से स्टार्ट किया, आपको यूनिट समझाया, फिर डायमेंशन फार्मूला समझाया, डायमेंशन फार्मूला के एप्लीकेशंस हमने देखा, सबके न्यूमेरिकल्स देखे। इसके बाद हमने सिग्निफिकेंट नंबर देखा, सभी तरह के सिग्निफिकेंट्स के रूल्स के एग्जाम्पल देखा, फिर एरर देखा और सभी तरह के एरर का कॉम्बिनेशन कैसे करते हैं ये हमने कैलकुलेट किया। तो मैं समझता हूं कि इस वन शॉट वीडियो को देखने के बाद आपका units and measurement hundred percent prepare हो गया होगा। हम इसके लिए एक और वीडियो बनाएंगे जो ओनली न्यूमेरिकल पर बेस्ड होगा, ओनली न्यूमेरिकल। इस तरह से हर चैप्टर के आपको टू वीडियोज मिलेंगे, एक मिलेगा उसके पूरी थ्योरी के लिए वन शॉट और दूसरा उसके उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स के। हालांकि न्यूमेरिकल हम कॉन्सेप्ट के साथ साथ कराएंगे, लेकिन वो एग्जाम्पल की तरह होगा, प्योर न्यूमेरिकल हम एक अलग क्लास में कराएंगे। इस तरह हमारी पूरी कोशिश होगी कि हमारे स्टूडेंट्स इस चैनल में हमारे वीडियो को देखकर हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर हो जाएं, उनको कहीं भी किसी तरह का प्रॉब्लम ना हो। Eleventh preparation as well as competition also, IIT, JEE, NEET and NDA. Okay, तो मैं समझता हूं कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा और नेक्स्ट क्लास में हम आपके लिए लेके आएंगे इसका सेकंड नंबर चैप्टर का सेकंड माने third chapter motion in straight line. तो मोशन इन स्ट्रेट लाइन के टॉपिक हम वन शॉट में लेके आएंगे। Okay, thank you, thank you so much.